मंजिल तो मिल ही जाएगी, भटकते हुए ही सही। मंजिल तो मिल ही जाएगी, भटकते हुए ही सही। गुमराह तो वो हैं, गुमराह तो वो हैं जो घर से निकले ही नहीं। तो दोस्तों, मैं आपका बड़ा भाई Nikhil Dhabhai हाजिर हूं आपके सामने लेकर के फिर एक नया lecture, lecture number four, work power energy, और आप सभी का स्वागत करता हूं Raftaar जेई सीरीज में, jee wallah चैनल पे। तो दोस्तों, आज जो हम देखने जा रहे हैं वो है Mechanical Energy Conservation। पिछले lecture में हमने work energy theorem पे कुछ सवाल किए थे। Work energy theorem हमें ये बताती है कि जो नेट WORK done होगा वो इक्वल होता है चेंज इन काइनेटिक ENERGY के। और अब जो हम बात करने जा रहे हैं वो बात करने जा रहे हैं हम Mechanical Energy Conservation। लेकिन इससे पहले हम काफी चीजें यहां पर देखेंगे, जैसे कि Potential Energy के बारे में हम बात करेंगे और फिर जाके हम बात करेंगे Mechanical Energy और फिर Mechanical Energy Conservation। लेकिन उससे पहले हम करेंगे एक सवाल जो मैंने आपको होमवर्क दिया था, और हिंट बताने के बाद मैं उम्मीद करता हूं कि काफी लोगों से ये सवाल बन गया होगा। तो यहां पर इस सवाल में आपको यह दिया गया था कि इस शोन इंस्टेंट पे ये स्प्रिंग जो है वो नेचुरल लेंथ में है, कि ब्लॉक जो है वन मीटर पर सेकेंड से इधर मूव कर रहा है, और ये जो पॉइंट है ये टू मीटर पर सेकेंड की कांस्टेंट स्पीड से इस तरफ चल रहा है या कांस्टेंट वेलोसिटी से इस तरफ चल रहा है। तो यहां पर आपको यह बताना था कि इस स्प्रिंग में मैक्सिमम एलोंगेशन कब आएगा। तो वैसे अगर आप यहां पर देखें तो यहां पर जो बेटर अप्रोच रहेगी वो क्या रहेगी कि इस पॉइंट के ऊपर आप बैठ जाइए। इस पॉइंट के ऊपर अगर आप बैठते हैं तो उससे फायदा आपको ये मिलता है कि ये जो पॉइंट है ये आपका इनर्शियल फ्रेम ऑफ रेफरेंस हो जाएगा, और इनर्शियल फ्रेम ऑफ रेफरेंस होने की वजह से, क्या होने की वजह से, इनर्शियल फ्रेम ऑफ रेफरेंस होने की वजह से यहां पर इस पे जो ऑब्जर्वर बैठा होगा उसको कोई स्यूडो फोर्स लगाने की जरूरत नहीं है। तो जैसे ही आप यहां पे बैठोगे तो ये शोन इंस्टेंट पे आपको दिखेगा कि भाई अब जहां आप बैठ गए वो पॉइंट तो रेस्ट पे हो गया, क्योंकि ऑब्जर्वर खुद को हमेशा रेस्ट पे मानता है। और इस ब्लॉक की रिलेटिव वेलोसिटी आपको दिखेगी थ्री मीटर पर सेकंड, और आपको लगेगा कि कुछ देर बाद ये कुछ एक्सपैंड होके मान लीजिए यहां तक आ गया है। कहां तक आ गया है? यहां तक आ गया है। आपके हिसाब से इसकी जो फाइनल रिलेटिव वेलोसिटी होगी वो होगी जीरो, और इसके अंदर जो कुछ एक्सपेंशन आएगा वो आएगा कुछ एक्स। तो हम यहां पर अगर लगाते हैं work energy theorem, तो work energy theorem के अकॉर्डिंग हम क्या कहेंगे? हम कहेंगे कि आ, ये तो रेस्ट पे, ये तो इस पे तो कोई WORK नहीं हुआ, इस ब्लॉक के ऊपर मैं work energy theorem लगाऊंगा तो मैं कहूंगा कि भाई एक तो स्प्रिंग ने WORK किया और फ्रिक्शन, फ्रिक्शन यहां पे कुछ है नहीं, तो सिर्फ और सिर्फ स्प्रिंग का work is equals to what, change in kinetic energy. खत्म। एकदम बच्चों वाला सवाल हो चुका है ये इस फ्रेम में। और स्प्रिंग का जो WORK आएगा वो आ जाएगा कितना आपके पास, हाफ के और एक्स इस इनिशियल का स्क्वायर जो कि जीरो है, और एक्स फाइनल का स्क्वायर जो कि आपके पास ऑब्वियसली एक्स ही है।
तो ये आ जाएगा माइनस का हाफ के एक्स इनिशियल का स्क्वायर माइनस एक्स फाइनल का स्क्वायर। और यहां से आपकी चेंज इन काइनेटिक एनर्जी, तो फाइनली जो रिलेटिव काइनेटिक एनर्जी लिखनी पड़ेगी, ये ध्यान रखना, क्योंकि आप मूविंग फ्रेम में बैठे हो तो उस फ्रेम के हिसाब से क्या काइनेटिक एनर्जी होगी। इनिशियल काइनेटिक एनर्जी आपकी थ्री वेलोसिटी के हिसाब से निकलेगी, फाइनल जीरो है, तो ये आ जाएगा माइनस का हाफ एम यू स्क्वायर जो कि है आपका थ्री। <coughs> तो बस यहां से जो कट रहा है वो आप काटें और रिजल्ट जो है आपको मिल जाएगा कि भाई k x square is equals to actually what it is the mass जो कि है आपका फोर के जी और रिलेटिव वेलोसिटी जो है आपकी थ्री का स्क्वायर जो कि है नाइन। यहां पर जो आपका x आएगा वो कितना आ जाएगा, अच्छा k भी तो दे रखा है, sorry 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 sorry, k की वैल्यू कितनी है, k है अपने पास इतना हंड्रेड न्यूटन पर सेंटीमीटर, है ना। आपको अगर यहां इसको कन्वर्ट करना है तो आप अगर इसे मीटर में कन्वर्ट करेंगे पर सेंटीमीटर में, हाँ, तो हंड्रेड न्यूटन पर सेंटीमीटर। तो भाई अगर यहां पर आप इसको सेंटीमीटर को मीटर में कन्वर्ट करेंगे तो ये टेन की पावर फोर न्यूटन पर मीटर आ जाएगा। और यहां से जब आप इसको लिखेंगे तो ये आ जा रहा है अपने पास टेन की पावर फोर एक्स स्क्वायर और ये थर्टी सिक्स। यहां से जो x निकल के आएगा, x की वैल्यू हमारे पास आ जाएगी कितनी, सिक्स बाय हंड्रेड मीटर, जो कि आ जाएगा आपके पास सिक्स सेंटीमीटर। बहुत ही आसानी से ये आपका सवाल सॉल्व हो जाएगा। दोस्तों अब हम जो स्टार्ट करने जा रहे हैं वो बात करने जा रहे हैं Potential Energy की। Potential Energy, देखो एनर्जी का मतलब क्या रहता है, एनर्जी होता है it is the actually internal capacity to do work. मतलब जिसके पास जितनी एनर्जी होगी उसी की बदौलत वो कुछ वर्क कर पाएगा। मतलब अगर कुछ वर्क हो रहा होगा तो आपको ये समझ लेना है कि अगर वो कुछ वर्क, कोई भी चीज अगर कुछ वर्क कर रही है तो डेफिनेटली वहां पर उसकी एनर्जी में लॉस होगा, ठीक है। तो काइनेटिक एनर्जी होती है it is the internal capacity to do work by virtue of its relative relative motion. मतलब वहां पे रिलेटिव मोशन होता है या मोशन की वजह से ऑब्जर्वर देख रहा है तो कोई चीज मूव करती हुई दिख रही है तो मोशन की वजह से जो एनर्जी होगी उसको हम काइनेटिक एनर्जी कहते हैं। Potential Energy जो होगी वो हो जाएगी it is the internal capacity to work by virtue of relative position. अब ये पोजीशन का क्या मतलब है, तो इस Potential Energy को हम थोड़ा सा समझते हैं, कहना क्या चाह रहा है। देखो Potential Energy आप जो है वो ऐसा कह सकते हैं कि Potential Energy एक तरीके से स्टोर्ड एनर्जी है किसकी, सिस्टम की। Potential Energy जो है वो एक तरीके से स्टोर्ड एनर्जी है सिस्टम की और वो डिपेंड कर रही है पोजीशन के ऊपर। उसका मतलब ये है कि अगर मैं एक पहले नॉर्मल सा कॉमन सा एक एग्जांपल लूं तो आप ऐसा समझे कि मान लीजिए मेरे अगर इंटरनल एनर्जी की बात की जाए, ठीक है, मेरे अगर इंटरनल एनर्जी की बात की जाए जिससे मैं कुछ काम करता हूं, तो मैंने कहा कि मान लीजिए मेरे अंदर सौ इंटरनल एनर्जी है। इंटरनल एनर्जी अभी मेरी कितनी है, सौ जूल्स।
मैंने कुछ WORK कर दिया कितने का, मान लीजिए 10 जूल्स का, तो इंटरनल ENERGY की जो फाइनल वैल्यू आ जाएगी वो कितनी आ जाएगी, वो आ जाएगी 90 जूल्स, क्योंकि 100 मेरे पास थे उसमें से मैंने क्या किया, 10 खर्च कर दिए और अब बच-, मेरे पास कितने बचे, 90 जूल्स बचे। ठीक है, कुल मिला के बात आपको ये समझ में आनी चाहिए कि सिस्टम जब भी कुछ WORK करेगा, सिस्टम जब भी कुछ WORK करेगा तो उसकी इंटरनल ENERGY खर्च होगी। तो ये जो WORK हो रहा है वो किस एक्सपेंस पे हो रहा है, वो एक तरीके से Potential Energy के या इंटरनल ENERGY के एक्सपेंस पे ही हो रहा है। कहने का मतलब ये है कि अगर मान लीजिए मैं कहता हूं कि, आ, जैसे मान लीजिए ये एक, आ, या अर्थ की बात करते हैं, तो ये एम और ये अपने पास अर्थ, अर्थ जो रहेगी अपने पास और ये जो ब्लॉक रहेगा, तो अर्थ और ब्लॉक के बीच में भी कुछ ना कुछ Potential Energy आएगी। मतलब अगर मैं कहता हूं यहां मैंने इस ब्लॉक को गिराया तो तुम कहोगे सर देखो ये नीचे गिर रहा है, इस पे WORK हो रहा है, तो किसने किया वो WORK? वो WORK किया फोर्स ऑफ ग्रेविटी ने इस ब्लॉक पे। ठीक है, अब वो WORK जो हुआ, बात बिल्कुल ठीक है कि आप कह रहे हैं कि वो फोर्स, इस फोर्स ने वो WORK किया, लेकिन हम जानते हैं कि WORK जो है वो एसोसिएटेड रहता है ENERGY से। इसका मतलब ये ENERGY है, WORK करने के लिए ENERGY आ कहां से रही है? सिंपल सी बात है, ठीक है, फोर्स लगा, फोर्स लगा तो कुछ ENERGY, कुछ WORK यहां हुआ, तो वो जो WORK हो रहा है तो उसको ENERGY के टर्म्स में अगर हम समझना चाहें तो वो ENERGY आ कहां से रही है? तो हम कहेंगे जिस तरीके से अगर मैं कुछ WORK करता हूं तो वो मेरे शरीर की ENERGY को मैं यूटिलाइज करते हुए WORK कर रहा हूं, मेरी इंटरनल ENERGY को यूज करते हुए मैं वो WORK कर रहा हूं। तो यहां पर भी हम कुछ ऐसा कहेंगे कि अगर अर्थ के फोर्स ने इस पे कुछ WORK किया तो वो WORK कहां से हो रहा था, वो किस ENERGY, वो WORK आ कहां से रहा था, वो आ रहा था इंटरनल ENERGY स्टोर्ड किसके बीच में, अर्थ और इस मास के बीच में। उसी को हम कहते हैं Potential Energy. तो Potential Energy के बदौलत वो WORK हो रहा था, Potential Energy के बदौलत वो WORK हो रहा था। मतलब आप ये कह सकते हो कि अर्थ अगर यहां पे WORK करे तो कैसा WORK कर रही है, अर्थ WORK कर रही है पॉजिटिव इस ब्लॉक के ऊपर। तो Potential Energy जो होगी वो क्या होगी, आप अगर पॉजिटिव WORK करते हो तो आपकी ENERGY कम होगी, तो यहां पर सिस्टम की जो है Potential Energy क्या होगी, वो कम होगी। ठीक है, तो कुछ ऐसी बात है यहां पर, अब ध्यान से सुनिएगा। मैंने कहा मान लीजिए अपना इंटरनल ENERGY इनिशियल जो मैं कहता हूं कि मान लो वो 100 जूल्स थी, और WORK जो किया उस सिस्टम ने, जैसे कि यहां पे अर्थ ने किया, ठीक है, तो WORK जो किया उस सिस्टम ने वो मैंने कहा कि वो मान लीजिए, आ, 20 जूल है, ठीक है, और फाइनल ENERGY आपके पास WORK करने के पास बचती है कितनी, वो बचेगी 80 जूल, है कि नहीं, 100 में से 20 खर्च हुए तो 80 बची। अब मैं जो आपको समझाना चाहता हूं बस इतना सा रिलेशन समझाना चाहता हूं तो बहुत ही आसान है। अगर मैं आपसे पूछूं कि कितना चेंज आया इस इंटरनल ENERGY में, उस स्टोर्ड ENERGY में, तो आप कहेंगे कि सर जो चेंज आया वो आ रहा है माइनस का 20, U final minus U initial, है कि नहीं।
आप कहेंगे सर वो आ रहा है आपका माइनस का 20। क्लियर है ये चीज? और work done by system, system ने कितना WORK किया, 20। क्या मैं यहां पर ऐसा नहीं लिख सकता ये WORK डन बाय सिस्टम जो रहेगा वो किसके इक्वल आ रहा है, वो माइनस ऑफ डेल्टा यू के इक्वल आ रहा है। मतलब आप जितना भी WORK करेंगे Potential Energy में उतनी ही कमी आ जाएगी या उतना ही बढ़ जाएगा। अगर आप पॉजिटिव WORK कर रहे हैं, देखो यहां से ये दिख रहा है कि अगर आप पॉजिटिव WORK कर रहे हैं तो डेल्टा यू नेगेटिव आ रहा है, और अगर आप नेगेटिव WORK करेंगे तो डेल्टा यू पॉजिटिव आएगा। तो यहां पर इस तरीके से थोड़ा सा एक बेसिक आइडिया हमको यहां से मिलता है कि Potential Energy जो है वो सिस्टम की एनर्जी है। अब इसको थोड़ा सा मैं एक बार और थोड़ा आपको समझाना चाहता हूं। मान लो मैंने कुछ WORK किया तो मेरी एनर्जी में कमी आएगी, मैं पॉजिटिव WORK करूंगा तो डेल्टा यू नेगेटिव होगा, है ना। मतलब आप इसको ऐसा भी लिख सकते हैं, delta U is minus of work done by system. मैंने अगर कुछ WORK किया तो मैंने पॉजिटिव WORK किया तो Potential Energy, मेरी एनर्जी में कमी आएगी। लेकिन अगर मेरे पे WORK हुआ हो तो, मेरे पे WORK हुआ हो से क्या मतलब है, मेरे पे WORK हुआ है उससे मतलब यह है कि आप ये समझो कि मैंने कुछ एनर्जी इंटेक की हो तो, अगर मैंने कुछ एनर्जी इंटेक की होगी तो ऑब्वियसली मेरी इंटरनल एनर्जी जो है, स्टोर्ड एनर्जी जो है वो बढ़ेगी। तो अगर कभी ऐसा हो रहा है कि सिस्टम जो है, देखो जब भी आप पे WORK किया जाता है तो हम कहते हैं कि सिस्टम एक तरीके से नेगेटिव WORK कर रहा है, है ना। इसको और आगे ढंग से समझ में आएगी बात। तो जब आप पे WORK किया जा रहा है तो आपकी एनर्जी बढ़ेगी, तो उस वक्त मतलब सिस्टम अगर नेगेटिव WORK कर रहा है, सिस्टम का नेगेटिव WORK का मतलब यह कि सिस्टम पे WORK एक तरीके से किया जा रहा है, तो उसकी Potential Energy क्या होगी, यहां पे बढ़ेगी। ये बहुत ही एक तरीके से बेसिक ओवरव्यू है इसको समझने के लिए। मेन मुद्दा यह है कि आप इसको समझते हुए चले पहले, ये जो इक्वेशन मैंने बताई है इसको आप समझते हुए चले, और ये बड़ी लॉजिकल है, इसमें ऐसा कुछ खास है नहीं, ठीक है। नेगेटिव WORK वाली बात ऑब्वियसली आपको शायद समझ नहीं आई होगी। अभी हम बात करते हैं Potential Energy और इससे थोड़ा सा समझने की कोशिश करते हैं कि एग्जैक्टली कैसे क्या चीजें हो रही है यहाँ। तो Potential Energy, जैसा हमने कहा कि Potential Energy is the internal capacity of doing work of a system by virtue of its configuration. Configuration मतलब कि आप कर क्या रहे हैं, जब WORK हो रहा है तो क्या कॉन्फ़िगरेशन चेंज नहीं हो रही? तुम बोलोगे सर कॉन्फ़िगरेशन चेंज होने से क्या मतलब है आपका? मैंने कहा यार ब्लॉक जैसे मान लीजिए थोड़ा सा ऊपर से नीचे आ गया या नीचे से ऊपर चले गया होगा, आप उठा के ले जा रहे हैं तो, तो WORK कब होगा? जब भी डिस्प्लेसमेंट होगा तभी WORK होगा। आप ये मान के चलिए कि जब भी WORK हो रहा होगा Potential Energy में चेंज आ रहा होगा, और WORK होने के लिए कुछ ना कुछ डिस्प्लेस होना चाहिए, और कुछ ना कुछ अगर डिस्प्लेस हुआ तो हम कहेंगे कि कॉन्फ़िगरेशन में चेंज आ रहा है। इसीलिए यहां पर जब मैं बात कर रहा हूं तो इसको कुछ ऐसा बताया गया है कि it is the by virtue of what position, कि कहीं भी पूरे सिस्टम में <clears throat> कुछ ना कुछ तो मूव कर रहा होगा, कुछ किसी ना किसी की पोजीशन चेंज हो रही होगी। अगर सिस्टम तीन चार पार्टिकल से मिलके बनाए, हजार पार्टिकल से मिलके बनाए, तो हो सकता है सारे के सारे की पोजीशन चेंज हो रही हो, या कोई एक या कोई दो या कोई दस या कोई पांच। मतलब आपको अभी ओवरऑल ये समझना है मोटा मोटा कि WORK जो है वो होना जरूरी है, और WORK होने के लिए किसी ना किसी को तो चलना पड़ेगा, तभी Potential Energy में या स्टोर्ड ENERGY में चेंज आएगा। ठीक है, क्लियर है ये बात? तो अब हम इसको डिफाइन कैसे कर रहे हैं, ये आपकी एग्जैक्ट, अ, जो है, अ, क्या बोलेंगे उसको, डेफिनेशन होगी कि कंजर्वेटिव फोर्सेस के लिए। कंजर्वेटिव फोर्सेस क्या होते हैं मैं पहले ही बता चुका हूं, थोड़ा सा आइडिया आपको दे चुका हूं कि जिनका WORK जो है वो पाथ पे डिपेंड नहीं करता, राउंड द लूप जो है जिनका WORK क्या आता है, जीरो आता है। और एक और कहानी है कि कंजर्वेटिव फोर्सेस के लिए Potential Energy डिफाइंड होती है। एग्जाम्पल है कंजर्वेटिव फोर्स का ग्रेविटेशनल फोर्स, अगर आप लिखना चाहें तो अभी लिख सकते हैं। Gravitational force, electrostatic force, spring force, जितने भी कांस्टेंट फोर्स हैं वो भी कंजर्वेटिव ही कहलाएंगे। जिन जिन का पाथ, सॉरी WORK जो है पाथ पे डिपेंड नहीं कर रहा है वो सब कंजर्वेटिव है, और कंजर्वेटिव फोर्स फील्ड के लिए ही Potential Energy डिफाइंड है, अदरवाइज वो डिफाइंड ही नहीं होगी, नॉन कंजर्वेटिव के लिए डिफाइंड ही नहीं होगी। ठीक है, तो अगर एक कंजर्वेटिव फोर्स फील्ड है तो ही Potential Energy डिफाइंड है, और वो किसके इक्वल है, it is equals to, it is equal to the negative work done by conservative force in shifting the body from some reference position to the given position, some reference position to the given position. तो इस चीज को आप थोड़ा सा समझते हैं। मैंने क्या कहा, मान लीजिए आप डेल्टा यू की फॉर्मूले को अगर आप देखेंगे, डेल्टा यू का फॉर्मूला जो मैंने आपको बताया वो मैंने बताया minus of work done by, आप सिस्टम ना कह करके आप कंजर्वेटिव फोर्स भी कह सकते हैं। जैसे कि ग्रेविटी के केस में ग्रेविटी ने जो WORK किया वो देखूंगा, स्प्रिंग के केस में स्प्रिंग जो WORK करेगी वो देखूंगा, इलेक्ट्रोस्टैटिक्स मतलब चार्जेस के बीच में जब फोर्स लग रहा होता है वो फोर्स जो WORK कर रहा होगा उस WORK को मैं देखूंगा। कुल मिला के बात यह है कि delta U is minus of work done by system या कंजर्वेटिव फोर्स। ठीक है, अब ये work done by conservative force आप कैसे लिखोगे? ऑब्वियसली आप लिखोगे इसे फोर्स कौन सा, वही कंजर्वेटिव फोर्स और डिस्प्लेसमेंट। WORK ऐसे ही लिखा जाता है, integration of F dot DS, कहां से कहां तक, इनिशियल से फाइनल तक, इनिशियल से फाइनल तक, किसी पॉइंट से आप किसी पॉइंट तक आए होंगे। मैंने कहा था ना कि वो पूरा जो सिस्टम होगा उसमें कुछ ना कुछ मूव कर रहा होगा, तो वो एक पॉइंट मान लीजिए आप उसको मूव करा रहे हैं, डिस्प्लेस करा रहे हैं, तो वो इनिशियल पॉइंट से फाइनल पॉइंट तक जब आप उसको उठा के लेके आ रहे हो तो Potential Energy में भी कुछ चेंज आएगा। तो ये आप डिफाइन करेंगे U final minus U initial is equals to this. तो ये आपका जो है एक तरीके से फॉर्मूला आ जाएगा Potential Energy में चेंज का।
इसी को आप बहुत छोटे से शब्दों में आप ऐसा कह सकते हैं कि देखो बड़ा चेंज जो, जो था वो टोटल WORK डन के इक्वल आ रहा था, बस एक नेगेटिव साइन है। अगर मैं कह रहा हूं कि चेंज Potential Energy में बहुत छोटा है तो WORK भी जो क्या होगा, WORK भी बहुत छोटे से WORK की ही बात हो रही होगी। तो अगर आपने WORK बहुत थोड़ा सा किया है तो Potential Energy में चेंज भी थोड़ा सा आएगा, बस ये ध्यान ये रखिए कंजर्वेटिव की बात हो रही है, ठीक है। तो ये तो डेफिनेशन, डेफिनेशन हो गई Potential Energy डिफरेंस की। हम बात कर रहे हैं Potential Energy की। आप अब ऐसा मान के चलिए कि एक जो इनिशियल कॉन्फ़िगरेशन, देखो ये आप जब भी आप किसी को मूव करवा रहे हो तो कुल मिला के कॉन्फ़िगरेशन में चेंज आ रहा होगा, कॉन्फ़िगरेशन में चेंज आ रहा होगा, ठीक है। तो हम क्या करेंगे, हम अगर मुझे किसी पॉइंट पे Potential Energy चाहिए तो मुझे ये पता करना होगा कि रेफरेंस पॉइंट किधर है। क्या पता करना होगा मुझे? मुझे पता करना होगा कि रेफरेंस पॉइंट किधर है। तुम बोलोगे सर बात समझ नहीं आ रही, मैं समझा दूं। मान लीजिए आपने कहा कि आपका यू इनिशियल जीरो है, मतलब इनिशियल पॉइंट जो आपका था उसने आप उसको आपने रेफरेंस मान लिया। इनिशियल पॉइंट को आपने क्या मान लिया, उसको आपने रेफरेंस मान लिया। रेफरेंस का मतलब क्या होता है? <clears throat> रेफरेंस का मतलब होता है जहां पे Potential Energy को हम जीरो मानेंगे, ठीक है। सर आप ऐसा क्यों बोल रहे हो Potential Energy को जीरो मानेंगे, आपको तो ऐसा बोलना चाहिए ना जहां Potential Energy जीरो होगी। जी नहीं, आप अपनी मर्जी से कहीं भी रेफरेंस ले सकते हैं, ये आपकी मर्जी है। हाँ, कुछ आ, एक तरीके से डिसाइडेड भी है चीजें कि हाँ अगर कुछ नहीं दिया गया है तो कहां पे रेफरेंस लेना है, लेकिन Potential Energy का रेफरेंस आप अपनी मर्जी के मुताबिक कहीं भी ले सकते हैं। आपको जहां पे Potential Energy जीरो माननी है आप उसको Potential Energy जीरो लेके सॉल्व कर सकते हैं। <clears throat> तो मान लीजिए एक पॉइंट को आपने रेफरेंस पॉइंट माना, उस रेफरेंस पॉइंट पे Potential Energy कितनी हो जाएगी, वो हो जाएगी जीरो। और Potential Energy जीरो हो जाएगी तो हम क्या बोलेंगे कि किसी फाइनल पॉइंट तक जब मैं उस चीज को उठा के लेके गया, भाई किसी फोर्स फील्ड के अंदर मैं एक चीज को उठा के दूसरे पॉइंट पे लेके जा रहा हूं तो सिस्टम कुछ WORK कर रहा होगा, तो WORK कर रहा होगा तो मैं कहां से लेके आ रहा हूं, रेफरेंस पॉइंट से लेके आ रहा हूं किसी पॉइंट तक। तो यू इनिशियल तो आपका कितना है, जीरो, अगर वो रेफरेंस पॉइंट है तो आपका फॉर्मूला हो जाएगा ये। तो Potential Energy का जो फॉर्मूला है वो क्या आ रहा है, वो आ रहा है कुछ ऐसा, कैसा कि अगर आपको किसी भी पॉइंट पे Potential Energy निकालनी है तो आपको कंजर्वेटिव फोर्स फील्ड का WORK निकालना होगा, कहां से कहां तक, रेफरेंस पॉइंट से लेकर उस फाइनल पॉइंट तक जहां पे आपको Potential Energy निकालनी है, और एक माइनस साइन लगाना होगा। तो ये जो है डेफिनेशन होगी किसकी, ये डेफिनेशन होगी आपकी Potential Energy की।
ठीक है, यहां तक बात मेरे हिसाब से काफी कुछ हद तक समझ में आ गई होगी, लेकिन थोड़ा बहुत कंफ्यूजन आपका रहा होगा। ठीक है, तो अब हम जो देखने जा रहे हैं थोड़ा सा इसको समझेंगे और फिर बात करेंगे कि अब और पिक्चर क्लियर होगी और अब एग्जैक्टली समझ में आएगा कि मैं क्या कहना चाह रहा हूं। ध्यान से सुनना। तो हम क्या बोल रहे हैं, whenever and wherever is possible we take reference point at infinity. अगर कुछ नहीं दिया गया है तो हम जनरली इंफिनिटी पे रेफरेंस <coughs> मान लेते हैं। ऐसा क्यों है? ऐसा सिर्फ और सिर्फ इसलिए है कि अगर कुछ फोर्स लग रहा होगा दो चीजों के बीच में तो ही Potential Energy हम कहेंगे कि उनके बीच में डेवलप है। और जनरली अगर दोनों चीजों को इनफाइनाइट सेपरेशन पे रख दिया जाता है तो उनके बीच में कोई फोर्स नहीं रहता है। तो इसलिए जब सेपरेशन इंफिनिटी होता है तो हम कह देते हैं कि Potential Energy का रेफरेंस इंफिनिटी को ही लिया जाए, क्योंकि वहां कोई फोर्स नहीं है तो कोई एनर्जी भी वहां डेवलप नहीं हुई होगी। बाकी आप अपने हिसाब से रेफरेंस को चेंज कर सकते हैं। ठीक है, तो हम क्या कह रहे हैं कि assume potential energy to be zero there and we take R one is equals to infinity and U one. मतलब आप ऐसे कह सकते हो कि वो जो इनिशियल पोजीशन थी <clears throat> तो वहां पे आप Potential Energy को क्या मान लेंगे, जीरो मान लेंगे, और इस तरीके से आप यहां पे बात कर देंगे। जस्ट अ मिनट, हाँ, तो अभी हो सकता है काफी कुछ कंफ्यूजन हो आपके सामने, लेकिन हम बात करते हैं Gravitational Potential Energy की एक बार। ठीक है, मैंने क्या कहा, मैंने कहा मान लीजिए ये आपका अर्थ का सरफेस है। अब एकदम पूरी बात समझ में आएगी आपको जो भी मैं कहने जा रहा हूं। ठीक है, ये अर्थ का हमारा, मान लो ये अर्थ का सरफेस है। मैंने कहा एक ब्लॉक अपना यहां रखा हुआ है, इस ब्लॉक को मैं उठा करके ले गया कहां पर, किसी एच हाइट पर। इस ब्लॉक को उठा करके मैं ले गया कुछ एच हाइट पर। इस पॉइंट को मैं कह रहा हूं इनिशियल, तो यहां की Potential Energy मैंने कह दी इनिशियल Potential Energy। इस पॉइंट को मैं कह रहा हूं फाइनल, तो यहां की जो Potential Energy होगी वो कह दूंगा मैं फाइनल Potential Energy। पहली बात यह समझनी है कि हम अक्सर कह देते हैं कि potential energy of this block, लेकिन ये ब्लॉक की Potential Energy नहीं होगी। ये आपको अंदर ये फीलिंग रखनी है कि Potential Energy हमेशा सिस्टम की होती है, मतलब ब्लॉक प्लस अर्थ दोनों की मिला के ये Potential Energy है। इंडिविजुअल चीज की Potential Energy नहीं होगी, इंडिविजुअल चीज की Potential Energy नहीं होगी, दोनों की Potential Energy ये कही जाती है। तो अगर आप इसको उठा के यहां से यहां लेके जा रहे हैं, इस दौरान सबसे पहले हम ये देख लेते हैं कि भैया कंजर्वेटिव फोर्स ने कितना WORK किया। दूसरे शब्दों में मैं कहूं कि फोर्स ऑफ ग्रेविटी ने कितना WORK किया। आप बड़े आसान से शब्दों में लिख सकते हो, ये आ जाएगा माइनस का एमजीएच।
इधर इंटीग्रेट करने की जरूरत ही नहीं है। नीचे से आप ऊपर गए हो तो ग्रेविटी लग रही है नीचे, डिस्प्लेसमेंट हो रहा है ऊपर, तो माइनस का mgh। अब हमारे फॉर्मूले के अनुसार u final minus u initial जो है वो क्या आ जाएगा, u final minus u initial जो है वो अपना आएगा minus of work done by conservative force, जो कि आ जाएगा प्लस का mgh। जैसा कि आप देख रहे हो u final minus u initial, work calculate करने पर मेरे को यह समझ में आया, ठीक है। अभी तक देखो आपको दिक्कतें आ रही होंगी, लेकिन अब काफी क्लियर है चीजें कि अगर ब्लॉक को यहां से यहां उठा के ले जाऊंगा तो इस दौरान पूरे सिस्टम की जो Potential Energy है उसमें चेंज आया होगा। आप समझे होंगे कि इसको उठा के मैं यहां से यहां ले गया। अब तुम कहोगे कि सर आपने तो ऐसा भी कहा था कि तीन चार चीजें हो सकती हैं, मान लो एक ब्लॉक ये, दूसरा ब्लॉक इधर, तीसरा, पूरे सिस्टम की Potential Energy में चेंज। तो इसको मूव कराने के लिए ये वाला WORK लिख दूंगा, दूसरे को मूव कराने के लिए दूसरे का भी WORK लिख दूंगा, तीसरे को मूव कराने के लिए तीसरे का भी WORK लिख दूंगा। हालांकि अभी तक हम इसी चीज पे ग्रेविटेशन में हम यहाँ पे ढंग से बात करेंगे। अभी हम सिर्फ दो चीजों के बीच का इंटरेक्शन ही देखेंगे ग्रेविटेशन के बीच में, मतलब अर्थ और एक पार्टिकल। इस तरीके से आपने ये Potential Energy का डिफरेंस लिख दिया। इसको मैं कहूंगा Potential Energy डिफरेंस। अब याद रहे, अगर आपने you <coughs> इनिशियल जो पॉइंट था <coughs> उसको रेफरेंस पॉइंट माना है, मतलब आपने इस वाले पॉइंट को, इसको मैं नाम देता हूं ए, यहां कहीं पे मैं बी बोल देता हूं और ये बोल देता हूं मैं सी। तो अगर आपने ए पॉइंट को रेफरेंस लिया है, point A as a reference point, A point को अगर आपने रेफरेंस लिया है तो मैं अगर ये मान लेता हूं कि यहां Potential Energy जीरो है। अब तुम बोलोगे सर आपने तो कहा इंफिनिटी पे ली जाएगी, है ना, लेकिन अभी मान लीजिए, देखो अपने चॉइस के अकॉर्डिंग कहीं भी ले सकते हैं रेफरेंस, ठीक है। तो अगर आप यहां पे रेफरेंस लेते हो, जीरो लेते हो, तो आपके पास क्या होगा, यू फाइनल जो आएगा, फाइनल पॉइंट आपका क्या लेके चल रहा हूं मैं, मान लीजिए यू फाइनल मैंने ले लिया आपका पॉइंट सी, सी वाला पॉइंट, यू इनिशियल मैंने ले लिया आपका कौन सा, ए वाला पॉइंट जो था ही, <coughs> यू फाइनल आपका ये है ही। तो यहां से मैं क्या कह रहा हूं, मैं कह रहा हूं कि U C minus U A जो कि है zero is equals to M G. आपको यह समझ में आया यहां से कि जहां आपने रेफरेंस लिया था उसके ऊपर अगर एच हाइट पे आप Potential Energy निकालना चाहते हो, इस पॉइंट पे Potential Energy कितनी होगी अगर इधर रेफरेंस लिया है तो, तो वो कितनी आ जाएगी, वो आपकी आ जाएगी एम जी एच, जो मैंने यहां से आपको निकाल के समझाई। ठीक है, जब ये एच अबव द रेफरेंस है।
यहां पे इसी का उल्टा भी मैं कह सकता हूं कि अगर मान लीजिए कोई कहे, <coughs> कोई क्या कहे कि सर अगर रेफरेंस जो है, कि सर अगर रेफरेंस जो है वो आप एक ही जगह अगर सी पे ले लेते हैं तो क्या होगा? तो यार ये आपको अब समझना होगा, <clears throat> अगर रेफरेंस मैंने ए पे जगह सी की जगह रेफरेंस ले लिया, रेफरेंस अगर मैं यहां ले लेता हूं, तो इसी फॉर्मूले में आप क्या करें, आपका जो you C minus U A था वो तो एम जी एच था ही, तो अगर आपने रेफरेंस सी पॉइंट पे ले लिया है तो आपका क्या होगा कि Potential Energy जो है ए पॉइंट की वो माइनस एम जी एच आ जाएगी। तो आप देख रहे हैं कि रेफरेंस पॉइंट को बदल देने से Potential Energy भी बदल जा रही है। यहां पे रेफरेंस लिया तो ये प्लस एम जी एच और यहां रेफरेंस ले लिया तो ये माइनस एम जी एच। तो अभी हमको ये सीखना है कि, <coughs> कि रेफरेंस से <coughs> रेफरेंस से एच हाइट ऊपर जाओगे तो Potential Energy M G H, reference से एच हाइट नीचे जाओगे तो Potential Energy minus M G H. अब इस तरह से आपको एक और चीज थोड़ी सी क्लियर हो रही होगी, और वो ये कि सर रेफरेंस अगर मैं चेंज करता रहूंगा, जैसे कि मान लीजिए हमारे पास ये तीन लेवल्स मैंने ले लिए, ये हमने कुछ तीन लेवल्स ले लिए, ब्लॉक यहां है, एक बार यहां है, एक बार यहां है, <coughs> और ये मान लो अपने पास हाइट कुछ एच है, ये भी हाइट कुछ एच है। तो बस अब याद ये रखना है कि अगर आपने यहां पे रेफरेंस लिया, ये ए बोल देता हूं, ये बी बोल देता हूं, ये सी बोल देता हूं, तो अगर आपने यहां रेफरेंस लिया है तो यहां की Potential Energy M G H होगी, क्योंकि रेफरेंस से आप एच हाइट ऊपर हो। यहां पे जो Potential Energy आएगी वो M G into two H होगी, क्योंकि यहां पे आप रेफरेंस से टू एच हाइट ऊपर। वहीं अगर आप बात करते हो कहां का रेफरेंस, अगर आप यहां रेफरेंस ले लेते हो तो रेफरेंस से एच ऊपर जाने पर Potential Energy कितनी लिख देंगे आप, एम जी एच, और रेफरेंस से नीचे जाने पर Potential Energy कितनी लिख देंगे आप, आप लिख देंगे माइनस का एम जी एच। और यही अगर आपने जो है Potential Energy को यहां जीरो मान लिया है, इधर रेफरेंस ले लिया है, खास नहीं, ये माइनस एम जी एच आ जाएगा <coughs> और ये माइनस का टू एम जी एच आ जाएगा। तो कहने का मतलब बस इतना सा है कि आप यहां पर इतना समझते हुए चले कि रेफरेंस के ऊपर Potential Energy की वैल्यू जो है वो डिपेंड कर रही होगी। ठीक है।
रेफरेंस के ऊपर जो है Potential Energy की वैल्यू जो है वो डिपेंड कर रही होगी। बाकी चीज Potential Energy डिफरेंस जो है रेफरेंस पे डिपेंड नहीं कर रहा है, Potential Energy डिफरेंस रेफरेंस पे डिपेंड नहीं कर रहा है, ठीक है। तो <clears throat> अभी हम बात कर रहे हैं कि अगर आपके पास एक एक्सटेंडेड ऑब्जेक्ट होगा तो क्या होगा। ग्रेविटी में अगर एक्सटेंडेड ऑब्जेक्ट हुआ, ये तो एक पॉइंट ऑब्जेक्ट की बात करी हमने अर्थ के केस में, <coughs> ऑब्वियसली Potential Energy की बात कर रहे हैं हम, Gravitational Potential Energy. तो अगर आपके पास ये एक एक्सटेंडेड ऑब्जेक्ट है और ये आपका जो है रेफरेंस लेवल है, मान लीजिए जहां भी आपने रेफरेंस लिया है, इसके अंदर बहुत सारे छोटे छोटे पार्टिकल्स आप मान सकते हैं। ये जो ऑब्जेक्ट है जिसका टोटल मास मान लीजिए कैपिटल एम है, तो ये बहुत सारे स्मॉल स्मॉल पार्टिकल से मिलके बना है और हर पार्टिकल की हाइट आपको कहां से निकालनी है, रेफरेंस से निकालनी है। तो अगर मैंने आपसे पूछा बताइए यहां पे Potential Energy कितनी होगी इसकी, <coughs> बताइए यहां पे Potential Energy कितनी होगी, तो आप क्या कहेंगे कि Potential Energy of this object is actually m1gh1, ऐसे ही m2gh2, ये अपना रेफरेंस पॉइंट है, प्लस में लिखेंगे, और ऐसे ही करते करते mnghn। यहां से मैंने क्या किया, इधर से ये g कॉमन निकाल लिया, m1h1, m2h2 और mnhn अपॉन मैंने लिख दिया टोटल मास से इसको किया डिवाइड। ऐसे ही वो g जो कॉमन निकला था टोटल मास से डिवाइड किया तो मल्टीप्लाई भी करना पड़ेगा और ये g कॉमन आ गया। ये जो वैल्यू आ रही है इसको मैं बोल रहा हूं <coughs> एच इफेक्टिव। <coughs> क्या बोल रहा हूं इसको मैं, एच इफेक्टिव। इस वैल्यू को मैं कह रहा हूं एच इफेक्टिव। ये एच इफेक्टिव क्या है? ये एच इफेक्टिव मेरे को एक चीज बता रहा है कि इन सारे मासेस को या इन पूरे ऑब्जेक्ट की जगह आप ऐसा मान लीजिए कि ये एक पॉइंट ऑब्जेक्ट है। क्या है ये? एक पॉइंट ऑब्जेक्ट है जो कि सारा मास यहां पर उसका कंसंट्रेट कर दिया जाए। इस एक्सटेंडेड ऑब्जेक्ट की जगह आप इसको मान ले कि ये एक पॉइंट ऑब्जेक्ट है और उसका एक इफेक्टिव हाइट आ रहा है आपका इतना।
ठीक है, तो अगर आपको एक्सटेंडेड ऑब्जेक्ट की क्या निकालनी है, Potential Energy निकालनी है, और आपको कोई ये एच इफेक्टिव बता देता है, तो आप क्या मान सकते हैं कि वो पूरे एक्सटेंडेड ऑब्जेक्ट को, सारे मास को एक ही जगह पे कंसंट्रेटेड मान के, इस पॉइंट पे कंसंट्रेटेड मान के आप Potential Energy लिख सकते हैं एम जी एच इफेक्टिव। अब बात ये आती है कि how to find this H effective. तो ये हम सीखेंगे नेक्स्ट टू नेक्स्ट Chapter, जो कि है सेंटर ऑफ मास। ये एच इफेक्टिव निकलता कैसे है ये हम सीखेंगे कहां पर, सेंटर ऑफ मास में, ठीक है ना। <coughs> ये हम सीखेंगे सेंटर ऑफ मास में। लेकिन कुछ केसेस के लिए हमें यहां पर चीजें याद भी रखनी है, जैसे कि जितने भी यूनिफॉर्म शेप हैं उनका जो ज्योमेट्रिकल सेंटर होगा वहीं पे एच इफेक्टिव आ रहा होगा, वही वो पॉइंट है। जैसे कि आ, तो मैंने कहा कि यार लोकेशन ऑफ दिस पॉइंट, मतलब आपको वो पॉइंट ढूंढना है जहां का एक तरीके से ये इक्विवेलेंट पॉइंट ढूंढना है। तो ये लोकेशन जो आएगी इस पॉइंट की <coughs> वो क्या आएगा, वो आएगा आपका ज्योमेट्रिकल सेंटर। तो ये ध्यान रखना, ये बड़ा इंपॉर्टेंट है कि in case of uniform geometrical shape, uniform mass जो रहेगा जिनका यूनिफॉर्म, अगर मास, मास जो है वो डिस्ट्रीब्यूटेड है, in case of uniform mass distribution for geometrical shapes, geometrical shapes H effective, F H effective is the height of geometrical center, geometrical center of, क्या ऐसा लिख दिया, सिर्फ ज्योमेट्रिकल सेंटर। एच इफेक्टिव जो होगी वो क्या होगी, वो होगी हाइट ऑफ ज्योमेट्रिकल सेंटर। मतलब, मतलब आपका ये है कि मान लीजिए ये रॉड है, तो एक स्ट्रेट रॉड अगर आपके पास है तो इसका ज्योमेट्रिकल सेंटर कहां आएगा, वो आएगा इधर। तो अगर ये रॉड दे रखी है, एम और एल है इसकी लेंथ, आपसे पूछे कि बताओ Potential Energy कितनी है सर, लेकिन आपने ये तो बताया नहीं कि रेफरेंस कहां लेना है, तो कुछ नहीं दिया है तो अर्थ के सरफेस को ही रेफरेंस ले लेंगे हम, है ना। तो हम क्या बोल देंगे, M G L by two, ये रहा geometrical centre L by two के हाइट पे, तो ये Potential Energy आ जाएगी। किसी ने कहा कि <clears throat> हमारे पास एक, अ, स्फीयर है या सिलेंडर है या जो है एक कोई और शेप है। इस केस में अगर आपसे कोई पूछे, ये वापस से रेफरेंस ही कह रहा हूं मैं, ये रहा ज्योमेट्रिकल सेंटर और इसकी हाइट आपको कितनी मिलेगी, ध्यान रखना इसका ज्योमेट्रिकल सेंटर यहां है, वो कितना मिलेगी आपको, वो मिल जाएगी आपको Potential Energy इसकी आ जाएगी एम जी आर। सिंपल है, ये ज्योमेट्रिकल सेंटर है, उसकी हाइट एम जी आर, ठीक है। जैसे मान लीजिए अगर आपसे कोई ये सवाल पूछे, अगर आपसे कोई ये सवाल पूछे कि find potential energy of the given triangle, ठीक है, तो आपको क्या दिया गया है, आपको यहां दिया गया है इसमें कुछ ये ऐसी एक रॉड है और यहां पर एक रॉड ऐसी है कुछ, ठीक है, और ये वाली रॉड कुछ ऐसी, तीन रॉड से मिलके ट्रायंगल बना हुआ है, ठीक है। और आपको क्या कहता है, आपको कहता है कि भैया बताओ इसकी Potential Energy कितनी आएगी, और क्या क्या गिवन है। <clears throat> और जो आपको गिवन है वो ये है कि ये जो एंगल है वो गिवन है आपको नब्बे, ठीक है ना, ये एंगल जो है वो आपको गिवन है नब्बे, ये एंगल आपको गिवन है थर्टी और ये एंगल आपको गिवन है सिक्सटी। और क्या गिवन है, और आपको ये गिवन है कि इस रॉड का, मतलब इस पूरे ट्रायंगल का, इस पूरे ट्रायंगल का जो मास है वो है एम। पूरे ट्रायंगल का मास मतलब तीनों रॉड्स का मिला के जो मास है वो है एम, ठीक है। और, और जो आपको चीज गिवन है <clears throat> वो ये है कि ये वाली जो साइड है, ये वाली साइड जो है ये है आपकी एल। ये वाली जो साइड आपको दी गई है वो कितनी दी गई है, वो दी गई है एल। बाकी और कुछ नहीं बता रखा है, बाकी और कुछ नहीं बता रखा है। तो बड़ी आसानी से जो है आप या ऐसा कर लेते हैं इसको, चलिए अब जो भी मान लिया सो मान लिया। तो <clears throat> ये आपके पास एल है और बाकी आपको कुछ नहीं बता रखा, तीनों का मिला के मास एम है। सबसे पहला अगर आपको क्या निकालना है, Potential Energy निकालना है, तो आपको क्या पता होना चाहिए, आप इसका, आपको रॉड का ज्योमेट्रिकल सेंटर पता है ना, तो इसको तीन रॉड्स मान लीजिए, तो तीन में से इस तीसरी का तो कोई मतलब ही नहीं है, कौन सी का, इसका, क्योंकि ये तो रेफरेंस फ्रेम, रेफरेंस वाले पॉइंट पे ही पड़ी है, रेफरेंस पॉइंट पे पड़े होने की वजह से इसका Potential Energy जीरो। तो आपको ये पता होना चाहिए कि you three जो आ जाएगा वो तो जीरो आ जाएगा। अब बचता है you one निकालना और you to निकालना। अब you one और you to निकाल लीजिए, रॉड का सेंटर जो है उसका हाइट देख लीजिए और काम बन जाएगा। इस तरीके से कुछ काम हम यहां पे कर लेंगे। लेकिन साथ ही साथ अब आपको यह भी समझना है कि मास भी निकालना इंपॉर्टेंट है, है ना। तो मेरे हिसाब से देखो इसमें आपको शायद कोई तकलीफ नहीं होगी कि अगर मैं यहां से एक ये परपेंडिकुलर ड्रॉ करता हूं तो ये अगर L है तो ये वाली जो लेंथ आ रही है अपने पास इस ट्राइंगल की हाइट, वो आ जाएगी L sine theta, L sine theta, ये लेंथ आ जाएगी आपकी, या हाइट इस ट्राइंगल की आ जाएगी L by two. तो मुझे चाहिए कि भाई ये जो मिड पॉइंट होगा इधर वाला और ये ये वाली हाइट मुझे पता करनी है, इन दोनों पॉइंट्स की हाइट मुझे पता करनी है कैसे भी करके। बड़ा आसान है। अगर आप देखेंगे कि भाई देखो ये बड़ा ट्राइंगल और ये छोटा ट्राइंगल, तो बड़े ट्राइंगल की अगर आप बात कर रहे हो, बड़े ट्राइंगल का ये साइड उसी का आधा है, ये छोटे ट्राइंगल की ये साइड उसी का आधा है ये, तो ये साइड इतनी तो ये भी आधा होगा और हाइट भी कितनी होगी आधी। तो ये पूरा अगर h बोल रहा हूं तो ये h by two है, तो ये डिस्टेंस l by two है तो ये कितना आ जाएगा l by four, तो ये बचा हुआ डिस्टेंस भी कितना आ जाएगा, ये आ जाएगा l by four. आपके पास ये जो चीज आएगी वो आएगी l by four. इतनी बात आपको समझ में आनी चाहिए कि m one G L by four इसकी Potential Energy आएगी और ऐसे ही m two G L by four इसकी Potential Energy आएगी, दोनों की हाइट सेम आनी। अब बात आती है m1 और m2 की। देखो दोबारा से सुन लो अगर किसी को समझ नहीं आया तो, ये L ये 30, तो ये मैंने हाइट निकाल ली पहले। अब ये बड़ा ट्राइंगल और ये छोटा ट्राइंगल दोनों सिमिलर है। बड़े ट्राइंगल का साइज, बड़ा ट्राइंगल छोटे का एग्जैक्ट डबल है, छोटा एग्जैक्ट आधा है, तो हर साइड का रेशियो वो आधा आएगा, हाइट का भी रेशियो आधा आएगा। तो बड़े ट्राइंगल की जितनी हाइट है छोटे ट्राइंगल की हाइट उसकी आधी आएगी। तो बड़े ट्राइंगल की एल बाई टू, तो छोटे की आएगी एल बाई फोर, ये भी एल बाई फोर, तो बस वो हाइट निकल गई, इस पॉइंट की भी हाइट निकल गई, हाइट निकल गई, खत्म। अब एम वन, एम वन तो आपको दिया ही है, एम वन तो आपका एम है, एम टू कैसे निकालोगे? निकाल लेंगे। एम टू में कौन सी बड़ी बात भाई, ये पूरा ट्राइंगल आपका राइट एंगल ट्राइंगल दिया है क्या? हाँ दिया है। तो tan thirty की वैल्यू कितनी बोलूंगा, इस लेंथ को मैं बोल देता हूं मान लो एल डैश, लेंथ को मैंने कह दिया एल डैश। जैसे निकालना हो वैसे निकालो यार, मतलब उससे कुछ फर्क नहीं पड़ता, तुम्हारी जैसी मर्जी हो। तो मैंने कहा tan thirty, tan thirty आ जाएगा परपेंडिकुलर अपॉन बेस। इस राइट एंगल ट्राइंगल में ये थर्टी है तो वो आ जाएगा परपेंडिकुलर अपॉन बेस। तो tan thirty जो है वो आएगा अपने पास एल डैश बाय एल, ये एल है, ये एल डैश। tan thirty कितना आता है, वो आता है वन बाय रूट थ्री, तो एल डैश अपने पास आ गया एल बाय रूट थ्री।
ये अपने पास एल डैश आ गया। अब आप कुछ ऐसा कह सकते हैं कि अगर एल लेंथ का मास एम था, एल लेंथ का मास, ओ sorry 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 मैंने गड़बड़ कर दी, पूरे ट्रायंगल का मास एम है, है ना, एम वन की वैल्यू, ठीक है। तो अभी तो हमको सब कुछ निकालना पड़ेगा। तो ये अपने पास क्या आ गया, एल डैश की वैल्यू आ गई। अब बात कर लेते हैं इस वाले लेंथ की। ये वाला लेंथ आपके पास हाइपोटेनियस है, ये वाला लेंथ अगर आपके पास हाइपोटेनियस है तो अगर आप देखेंगे तो ये जो रिजल्ट आ जाएगा आपके पास वो आ जाएगा root three L by two, ठीक है। इस तरीके से आप इसको सॉल्व कर सकते हैं। कैसे कि कॉस थीटा, ये वाला मान लो मुझे कह, मैं कह रहा हूं कि इस ये है अपना, आ, इसको मैं एल डैश की जगह एल वन कहता हूं। एल वन तो है अपने पास एल, एल टू है अपने पास, कितना आ गया है एल टू, ये कभी क्या कर रहा है कभी क्या कर रहा है, ठीक है। ये एल, ये एल डैश, इसको एल ट्रिपल डैश बोल देते हैं। आपको यहां से समझ में आ रहा होगा कॉस थर्टी, कॉस थर्टी जो है वो कितना आ रहा है, कॉस थर्टी आ जाएगा बेस अपॉन हाइपोटेनियस, मतलब L upon L triple dash. और ये कॉस थर्टी कितना आता है, रूट थ्री बाई टू, तो रूट थ्री बाई टू तो ये आ जाएगा रूट एल ट्रिपल डैश की वैल्यू जो आ जाएगी, सॉरी मैंने गलत लिख दिया था, ये आ जाएगी two L by root three. तो आपको ये समझ में आना चाहिए कि जो टोटल मास आपको दिया गया है वो दिया गया है एम, मतलब, मतलब ये कि L plus L by root three plus two L by root three, ठीक है ना, इन पूरी लेंथ का मिला के मास कितना है एम। इसको सॉल्व करोगे तो आपको समझ में आ ही रहा होगा ये कितना आ जाएगा, टोटल लेंथ मिला के आ जाएगी आपके पास root three L plus L. इसका मास है आपके पास एम, तो यूनिट लेंथ का मास कितना आएगा M by L one plus root three. अब आप एक एक चीज निकाल सकते हैं। आपसे मैंने पूछा कि भाई एम वन की वैल्यू कितनी आएगी, तो एम वन की वैल्यू अगर आप देखोगे तो एम वन का लेंथ कितना है वो है एल, यूनिट लेंथ का इतना मास है तो एल लेंथ का मास आ जाएगा M by M by one plus root three. Unit length का इतना मास तो एल लेंथ का कितना मास, इसी को एल से मल्टीप्लाई कर दो। एम टू, तो एम टू की जो लेंथ है वो है L by root three, unit length का जो मास है वो है इतना।
इसी से मल्टी, किससे मल्टीप्लाई कर दो, एल बाय रूट थ्री से मल्टीप्लाई कर दो। एम टू की वैल्यू इतनी आ गई, थ्री प्लस रूट थ्री ऐसा कुछ, ठीक है। अब जो है आप ये m2 की वैल्यू रखें यहां और m1 की वैल्यू यहां रखें यहां। एक बार मैं इसको दोबारा से समझा देता हूं कि हो क्या, हुआ क्या यहां, है ना। तुम बोलोगे नहीं साहब सर हमको तो कुछ समझ ही नहीं आया। मैंने कहा मैंने कुछ खास नहीं किया, मैंने बस पहले तो हाइट निकाली दोनों पॉइंट्स की, तो हाइट यही आ गई। अब मैंने जो है m1 और m2 को अलग से निकाला। अब M2, M, M1 और m2 के लिए आपको टोटल मास m दे रखा था और ये वाली लेंथ L दे रखी थी, तो मैंने पहले इस L के टर्म्स में ये वाली लेंथ निकाली, ये वाली लेंथ निकाली, तीनों लेंथ मिला के जब मैं ऐड करता हूं, जो कि है कितना अपने पास, वो है L plus L by root three और ऐसे ही two L by root three, ये ऐड होके three L by root three आ जाएगा। थ्री बाय रूट थ्री तो ऊपर रूट थ्री बचेगा, तो one L plus root three L बचेगा। L plus root three L is the total length of the triangle जिसका मास है एम, ये रॉड है बस यहां पर, तो यूनिट लेंथ का मास इतना आएगा। एल लेंथ का इसको एल से मल्टीप्लाई कर दो और L by root three length इसको इससे मल्टीप्लाई कर दो, बस बात यहाँ पे खत्म होगी और आंसर आपका मिल जाएगा। एम वन और एम टू की वैल्यू उठा के यहाँ रख देंगे और रिजल्ट अपने पास एकदम सामने होगा, ठीक है। तो ये आपको ये ध्यान रखना है कि इस तरीके से Potential Energy आप लिख सकते हो अगर आपको रेफरेंस पॉइंट पता है, ठीक है। तो स्ट्रेट रॉड के लिए लिख सकते हो ना, ऐसा नहीं जैसे मान लो एक और चीज मैं बताना चाहूं कि मान लो आपको कुछ ऐसा दिया गया है, इस टाइप का कुछ शेप है आपके पास और आपसे कहा गया है कि बताओ इसकी Potential Energy कितनी होगी। क्या कहा गया है, इस शेप की Potential Energy. अब तुम बोलोगे सर ये तो गिर जाएगा, गिर जाएगा वो एक अलग बात है, लेकिन Potential Energy कितनी होगी। सिंप्लिसिटी के लिए इसको भी ऐसा ले लेते हैं कि टोटल जो लेंथ है वो है टू एल, ये मास एम, ये मास एम। अब कोई सोचेगा कि सर ऐसा करते हैं मिड पॉइंट ये आ गया, नहीं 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 नहीं, गड़बड़ कर रहे हो, ऐसे नहीं निकलता, ज्योमेट्रिकल सेंटर ऐसे नहीं। रॉड का देखो आप, स्ट्रेट रॉड के लिए आप सेंटर बोल सकते हो, ऐसा मुड़ी हुई रॉड के लिए नहीं। तो आप इसका अलग Potential Energy निकालो और इसका अलग Potential Energy निकालो, बस बात खत्म। इस तरीके से आप लिख सकते हो कि Potential Energy इस केस में आएगी, उसकी आ जाएगी कितनी, एम जी एल, क्योंकि एल हाइट पर है वो, और इसकी आ जाएगी M G L by two, क्योंकि ये कितने हाइट पे है, ये एल बाई टू के हाइट पे। तो इस तरीके से आप इसकी Potential Energy लिख सकते हो अगर यहां पे आपसे Potential Energy पूछता है और इसको कहता है रेफरेंस। तो ये Potential Energy लिखना हम सीख रहे हैं, ठीक है। एक सवाल और देखते हैं। तो बात यह है कि हमने Potential Energy लिखना सीख लिया और हम ये भी जान गए कि work done by gravity is equals to minus का डेल्टा यू। अगर मैं आपसे एक सवाल पूछूं यहां, और सवाल कुछ इस तरीके से है कि मान लीजिए आपके पास एक कंटेनर है या एक ये रूम है, ध्यान से सुनना, ये एक रूम है, ये सवाल होमवर्क के लिए दे रहा हूं आपको, देखते हैं कितने लोग करके आ पाते हैं। ये एक रूम है और इस रूम में आठ पार्टीशन है एकदम एग्जैक्ट। कैसे वो मैं बनाता हूं। उम्मीद है ये दिख रहे होंगे आठ पार्टीशंस। तो यहां पर क्या है कि पहले पार्टीशन में, अच्छा इसकी साइड भी मैं आपको बताता हूं, साइड है इसकी कुछ ए। इस रूम में पहले पार्टीशन में कुछ पानी भरा हुआ है, यहां पर कुछ पानी भरा हुआ है, ठीक है। चलो पूरा पानी नहीं भरता हूं, इतना पानी भरा हुआ है। ये सब चैम्बर है, ये अलग अलग चैम्बर है इस रूम में, ये अलग रूम, ये अलग रूम, ये अलग रूम, ये अलग रूम, है ना। आठ आ, नहीं आठ नहीं चार लेते हैं, चार ही ले लेते हैं, इसको हटा देते हैं बस, और इसको चार पार्टीशन ही कर देते हैं। चार पार्टीशन अभी आपको दिख रहे हैं, एक दो तीन चार। और इन चार पार्टीशन में हम क्या कह रहे हैं, मतलब अगर मैं इधर से एक और ऐसा बना देता तो फिर इसको भी काट दिया तो आठ पार्टीशन हो जाता। <clears throat> तो इस इन चार पार्टीशन के अंदर क्या है, पानी भरा हुआ है कुछ। टॉप मोस्ट वाला जो पार्टीशन है उसमें टॉप लेफ्ट कॉर्नर पे ये पानी इसमें भरा हुआ है। कितने हाइट तक भरा हुआ है ये पानी? ये पानी जो है वो भरा हुआ है कुछ, ये समझ रहे हो, इस पानी की सरफेस दिख रही है। ये पानी जो भरा हुआ है वो भरा हुआ है कुछ, देखो ये आपका ए है तो ये ए बाई टू होगा, तो इसको मैं कहता हूं ए बाई फोर। तो पानी भरा हुआ है कितने हाइट तक, ऊपर ही ऊपर वाले चैम्बर में ए बाई फोर हाइट तक। पानी की जो डेंसिटी है या मास जो है पानी का वो है एम। ये आपको दिया गया पानी का टोटल मास कितना है एम। आपसे ये पूछा जा रहा है कि किसी ने क्या किया, इस ऊपर वाला जो एक चैम्बर था, ठीक है, टॉप लेफ्ट वाला जो चैम्बर था उसमें एक होल कर दिया। अब होल कर दिया तो यहां से क्या होता है <clears throat> कि सारा पानी जो है नीचे आ जाएगा, और एक होल यहां कर दिया, बिल्कुल यहां पर पानी नीचे आएगा, इस चैम्बर में भरेगा और इस होल से इस चैम्बर में भी आ जाएगा। कुल मिला के दोनों चैम्बर में पानी आ जाएगा। या आप ऐसा बोल दो कि ये वाली दीवार है ही नहीं, ये वाली दीवार चलो हटाई देते, फालतू कंफ्यूजन।
ठीक है, तो वो जो टॉप वाला चैम्बर था ना, वो आप उसका साइज पता ही है आपको, नीचे पूरा खाली है, दोनों चैम्बर को एक कर रखा है। तो यहां से हम क्या कह रहे हैं कि आपसे ये पूछा जा रहा है अभी इधर कि, कि वहां से इसको हमने क्या किया, <clears throat> होल किया, तो होल करेंगे तो पानी निकल के नीचे आने लगेगा, पानी निकल के नीचे आने लगेगा और नीचे में सेटल हो जाएगा। आपसे पूछा जा रहा है what is the work done by gravity, work done by gravity. Homework question है, सबसे होना चाहिए, हिंट में दे देता हूं। हिंट को अगर आप स्किप करना चाहते हैं तो दो चार सेकंड आप स्किप करके देख लीजिए, मतलब, मतलब थोड़ा ये हिंट को अगर स्किप करना चाहते हैं तो खुद से सोचना चाहते हैं तो। बाकी सवाल देखो ये है, कंसेप्ट ये लगाऊंगा मैं कि work डन बाय ग्रेविटी, वो जब होल किया मैंने तो ग्रेविटी उसको नीचे लेके आएगी, तो वो माइनस ऑफ डेल्टा यू के इक्वल होगा। और Potential Energy लिखना एक एक्सटेंडेड ऑब्जेक्ट के लिए, पानी अभी एक तरीके से क्यूबॉइड के शेप में भरा हुआ है, नीचे आके भी वो कुछ शेप लेगा, क्यूबॉइड शेप ही लेगा, कितना हाइट लेगा वो आपकी मर्जी है, कैसे निकालोगे क्या करोगे। लेकिन समझने वाली बात ये कि Potential Energy में जो चेंज आएगा उसका minus that is equals to work done by gravity. तो अब आपको ये करना है, ये आपके लिए होमवर्क, ठीक है। बिना देरी के बढ़ते हैं आगे और बात करते हैं Potential Energy for a spring. आज बड़ा स्लो पढ़ा रहा हूं। Potential Energy for spring, तो स्प्रिंग की बात करेंगे तो स्प्रिंग के अंदर भी वही कहानी होगी क्या कि भाई स्प्रिंग के अंदर आपकी कहानी ये होगी कि अगर आपको Potential Energy निकालनी है तो आप लिख दीजिए कि work done by the spring, तो work done by spring, potential energy निकालनी है तो work डन बाय स्प्रिंग कहां से कहां तक, रेफरेंस पॉइंट से उस फाइनल पॉइंट तक, रेफरेंस पॉइंट से उस फाइनल पॉइंट तक। अब बात यह आती है कि यहां रेफरेंस लिया जाए तो कहां लिया जाए, तो अगर कुछ नहीं गिवन है तो हम जो रेफरेंस पॉइंट लेते हैं, रेफरेंस पॉइंट हम लेते हैं यहां पर क्या, अच्छा अगर इसको ऐसा नहीं लिखना चाहते तो पहले ऐसे देख लेते हैं कि अगर मैं यहां कहता हूं Potential Energy निकालनी तो सबसे पहले मैं Potential Energy डिफरेंस वाला फॉर्मूला देखता हूं। तो वो हमने क्या बोला था, वो था delta U is equals to minus of work done by conservative force, जो यहाँ पे स्प्रिंग हो जाएगा, और कहां से कहां तक, इनिशियल से फाइनल तक। और आप जानते हो कि स्प्रिंग का जो work है उसका फॉर्मूला तो हमने ऑलरेडी निकाला हुआ है, एक्स इनिशियल का स्क्वायर माइनस एक्स फाइनल का स्क्वायर, एक्स इनिशियल का स्क्वायर माइनस एक्स फाइनल का स्क्वायर। तो ये आ जाएगा आपका हाफ के x final minus x initial का स्क्वायर। ये आपके पास आ जाएगा डेल्टा यू या फिर U final minus U initial. मतलब Potential Energy में जो चेंज आएगा स्प्रिंग की, वो उसका फॉर्मूला आएगा हाफ के x final minus x initial, है ना, एक्स फाइनल का स्क्वायर माइनस एक्स इनिशियल का स्क्वायर। एक्स फाइनल क्या है, एक्स फाइनल है आपका कंप्रेशन या एलोंगेशन, लेकिन फाइनल वाला। ऐसे ही एक्स इनिशियल है इनिशियल कंप्रेशन या एलोंगेशन, ठीक है। अब यहां अगर आपको Potential Energy चाहिए तो आपको एक रेफरेंस डिफाइन करना पड़ेगा। तो अगर मैं कहता हूं कि Potential Energy का जो रेफरेंस पॉइंट है वो हम कहां लेके चल रहे हैं। If U reference is assumed to be at x equals to zero, मतलब नेचुरल लेंथ पे। क्यों? क्योंकि नेचुरल लेंथ पे आपका फोर्स जो है जीरो हो जाता है। तो यहां पे अगर आप रेफरेंस मान लेते हैं तो ये जनरल मतलब ठीक रहता है इसके लिए। तो अगर, अगर आपने रेफरेंस पॉइंट कहां लिया है, नेचुरल लेंथ पे लिया है, जब उसमें कोई एक्सपेंशन या कंप्रेशन नहीं था, तो मान लो आप किसी x पे Potential Energy निकालना चाहते हो और आपका जो रेफरेंस पॉइंट है आपने x इक्वल्स टू जीरो पे लिया है, मतलब ये हो गया कि यहाँ x इक्वल्स टू जीरो की Potential Energy है जीरो। इसके हिसाब से आपका इनिशियल पॉइंट हो गया x equals to zero, final point हो गया वो x। तो इस दौरान जो फॉर्मूला आपका बन रहा है वो बन रहा है हाफ के x final minus x initial, जो कि कितना है जीरो। ये आपका जीरो आपने अज्यूम कर लिया है, तो Potential Energy का जो फॉर्मूला आएगा वो आ जाएगा हाफ के एक्स स्क्वायर। इस तरीके से आप क्या कर सकते हैं, स्प्रिंग की Potential Energy को निकाल सकते हैं। तो हमने ग्रेविटी की Potential Energy के बारे में बात कर ली है और साथ ही साथ हमने स्प्रिंग जो है उसकी Potential Energy की बात भी कर ली है, है ना। तो अब हम जो बात करने जा रहे हैं वो बात करने जा रहे हैं Mechanical Energy और फिर उसके कंजर्वेशन की। Mechanical Energy कुछ खास नहीं, Mechanical Energy होती है अपने पास, तो कई बार टोटल ENERGY भी कह दिया जाता है। ये आपके पास होती है काइनेटिक और Potential Energy का सम। मैकेनिकल मतलब वो ENERGY जो मोशन से अटैच मतलब एसोसिएटेड है, मोशन से एसोसिएटेड है मतलब काइनेटिक ENERGY तो आना ही आना है, और Potential Energy भी आप जानते हो कि अगर मूवमेंट होता है, डिस्प्लेसमेंट होता है तो WORK होगा, और WORK होगा तो Potential Energy भी वहां पे रोल प्ले करेगी। तो दोनों का एडिशन इसको ही कहते हैं हम क्या, Mechanical Energy, इसी को हम कहते हैं Mechanical Energy। ठीक है, अब सुनिए, अब बात यहां पर आ रही है Mechanical Energy Conservation। तो हम यहां कह रहे हैं कि if, if only conservative forces are doing work, conservative forces are doing work, कौन कौन है conservative? That is gravitational force, electrostatic force, है ना। ऐसे अपने पास इलास्टिक फोर्स कुछ हो गए, elastic force spring type, spring included हो गई उसमें, खिंच रहे हैं रीस्टोरिंग फोर्स, या फिर अपने पास जो है मैग्नेटिक फोर्स आ जाएंगे, फोर्स बिटवीन द मैग्नेट्स, ये सब कंजर्वेटिव नेचर के हैं। अरे कौन कंजर्वेटिव नहीं है? जैसे कि फ्रिक्शन, फ्रिक्शन जो है अपने पास कंजर्वेटिव फोर्स नहीं है। अगर सिर्फ और सिर्फ कंजर्वेटिव फोर्सेस ही WORK कर रहे होंगे तो हम क्या कह सकते हैं, तो फ्रॉम WORK ENERGY थ्योरम, ध्यान से सुनना, फ्रॉम WORK ENERGY थ्योरम हम कहेंगे कि WORK डन बाय कंजर्वेटिव, देखो WORK ENERGY थ्योरम ये कहती है कि नेट WORK डन जो है वो चेंज इन काइनेटिक ENERGY के इक्वल है। नेट WORK डन में कौन कौन से WORK आ जाएंगे, कंजर्वेटिव फोर्स का WORK आ जाएगा और नॉन कंजर्वेटिव फोर्स का WORK आ जाएगा। नॉन कंजर्वेटिव जैसा कि फ्रिक्शन, नॉन कंजर्वेटिव WORK कौन हो गए, कंजर्वेटिव के जस्ट उल्टे वाले, मतलब कंजर्वेटिव में क्या होता है, पाथ पे डिपेंड नहीं करता, नॉन कंजर्वेटिव में पाथ पे डिपेंड करेगा। कंजर्वेटिव में Potential Energy डिफाइंड होती है, नॉन कंजर्वेटिव में नहीं होगी। कंजर्वेटिव में round the loop WORK zero होता है, नॉन कंजर्वेटिव में नहीं होगा। तो conservative plus non conservative is equals to आपके पास क्या आ रहा है, डेल्टा के ई आ रहा है। तो अगर मैंने कह दिया कि सिर्फ और सिर्फ कंजर्वेटिव ही WORK कर रहा है, ठीक है, तो ये हमारा अजम्पशन है कि अगर नॉन कंजर्वेटिव का WORK जीरो है तो आप इसको जीरो कह देंगे, और यहां से आपके पास WORK done by conservative is equals to delta K E आ जाएगा। WORK done by conservative minus का डेल्टा यू आप लिख सकते हैं। तो आपका आ रहा है डेल्टा यू जो कि है Potential Energy में चेंज, Potential Energy का सिंबल यू रहता है, अभी तक आप समझ ही गए होंगे। तो माइनस का delta U is equals to delta K. और यहां से आप क्या कहेंगे, यहां से उम्मीद है आप समझ पा रहे होंगे कि डेल्टा यू को मैं लिख सकता हूं माइनस का U final minus U initial. Delta K E को मैं लिख सकता हूं, के ई मतलब kinetic energy, K final minus K initial. अगर मैं इस फाइनल वाली टर्म को उधर ले जाऊं, इनिशियल वाली टर्म को इधर ले आऊं, तो माइनस का के इनिशियल जो है इधर प्लस हो जाएगा, ये माइनस माइनस ये प्लस आ जाएगा, और के फाइनल जो है और ये यू फाइनल जो है ये भी यहां से क्या आ जाएगा, प्लस आ जाएगा। तो ये जो आपके पास आएगा ये आएगा टोटल ENERGY लेकिन इनिशियल, और ऐसे ही आएगा टोटल ENERGY कौन सा, फाइनल। तो आपको समझ में आ रहा है कि ENERGY Conservation कब होगा? ENERGY Conservation तब होगा जब potential energy, sorry conservative forces ही जो है वो WORK कर रहे होंगे, नॉन कंजर्वेटिव फोर्सेस लग रहे हो वो एक अलग बात है, लेकिन WORK नहीं कर रहे होंगे, तब आप यहां पर ENERGY को कंजर्व कर सकते हैं। और आपको कुछ नहीं, ENERGY लिखना है, total energy is equals to final energy. जैसे कि, जैसे कि अगर मैं यहां पे आपको एक कुछ एग्जांपल्स देना चाहूं, एग्जांपल्स के तौर पे जैसे मान लो मैंने कहा कि ये इस टाइप का एक बाउल है या कुछ ऐसा शेप है, ठीक है, इस टाइप का ये कुछ शेप है। ये एंगल जो है आपके पास कुछ दिया गया है अल्फा, ये एंगल आपके पास कुछ दिया गया है बीटा, ठीक है। और जैसा कि आपको दिख रहा है कि अल्फा और बीटा इक्वल नहीं है, अल्फा और बीटा में मान लो अल्फा बड़ा है, तो मैंने कहा कि यहां से मैंने क्या किया, एक ब्लॉक को रिलीज किया, ऑब्वियसली एम इसका मास है, कहीं पे भी फ्रिक्शन फ्रिक्शन है नहीं, कंजर्वेटिव फोर्सेस की हम बात कर रहे हैं, कहीं पे भी कोई भी फ्रिक्शन नहीं है, सब जगह क्या है, चीजें स्मूथ है, ऑल सरफेसेस आर स्मूथ। ये भी, ये भी जो है फ्रिक्शन जीरो है, यहां पर भी फ्रिक्शन जो है वो। तो इस ब्लॉक को जब मैं यहां से रिलीज करूंगा तो ये ऐसा नीचे आएगा और यहां पे बिल्कुल ऐसा स्मूथनेस है तो वो हिट नहीं करेगा, वो सीधे स्लाइड करता हुआ ऊपर जाएगा। तो जब वो यहां से यहां आएगा, जब वो यहां से यहां आएगा, इसको मैं बोलता हूं ए पॉइंट, ये कह देता हूं मैं बी पॉइंट, और कहीं वो जब ऊपर जाएगा तो उसको कहता हूं मैं सी पॉइंट। ये बड़े, आपको ये समझना होगा कि जब मान लो वो सी पॉइंट पे पहुंचता है तो वो एग्जैक्टली उतने ही पोजीशन को जाके, मतलब उतने ही हाइट को जाके अचीव करेगा। मैं पूछ रहा हूं कहां जाकर रुकेगा। यहां से आपने इसको रेस्ट से रिलीज किया, रेस्ट से इसको रिलीज किया तो ये ऐसा आएगा, इधर जाएगा, इधर जाएगा और वो उतने ही हाइट पे जाएगा। क्यों? वो इस वजह से जाएगा क्योंकि यहां इसकी एनर्जी होगी कंजर्व। जब आप इसको रिलीज करते हो तो सिर्फ ग्रेविटी इस पे WORK कर रहा है जो कि कंजर्वेटिव फोर्स है, और ग्रेविटी अगर WORK कर रहा है तो एनर्जी होगी कंजर्व। तो अगर आप कहते हो कि ए पॉइंट और सी पॉइंट की बात करते हो, ए पॉइंट और सी पॉइंट की बात करते हो, तो total energy at A and total energy at C is same. तो काइनेटिक एनर्जी, मैं कह रहा हूं यहां पे वो रेस्ट से छोड़ा गया तो मतलब इसकी काइनेटिक एनर्जी क्या है, जीरो। काइनेटिक एनर्जी यहां पे क्या है इसकी, जीरो। Potential Energy कितनी है इसकी, M G H A, height of A. वहां जाके भी वो रुकेगा हाईएस्ट पॉइंट पे, वो हाईएस्ट पॉइंट है तो उसकी काइनेटिक एनर्जी कितनी है, जीरो, और वहां पे उसकी Potential Energy कितनी होगी, एम जी एच सी। तो आप साफ साफ यहां पे देख पा रहे हो कि एच ए और एच सी को सेम होना ही पड़ेगा। भाई जब काइनेटिक एनर्जी दोनों जगह सेम है तो पोटेंशियल को भी सेम होना पड़ेगा, और पोटेंशियल को सेम होने के लिए सेम लेवल में उसे आना पड़ेगा। और यहां तक कि आप ये भी कह सकते हो कि जब वो दोनों इस लेवल की आप बात करोगे, सेम लेवल की आप बात करोगे, क्योंकि एनर्जी कंजर्व है तो सेम लेवल पे Potential Energy सेम, तो काइनेटिक भी सेम होगी। तो यहां जो वेलोसिटी होगी वही वेलोसिटी इसकी यहां होगी, मतलब स्पीड यहां चेंज ही नहीं होगी। देखो यहां पर Potential Energy में कोई चेंज नहीं आ रहा है तो काइनेटिक एनर्जी में भी कोई चेंज नहीं आएगा।
टोटल ENERGY आपकी कांस्टेंट रहती है, इसका मतलब यह है कि काइनेटिक और पोटेंशियल का सम जो है वो कांस्टेंट रहेगा। तो जैसे जैसे ये नीचे आएगा तो Potential Energy में कमी आ रही है तो काइनेटिक ENERGY बढ़ेगी। फिर जब ये यहां चलेगा तो Potential Energy जो है वो कांस्टेंट रहेगी, जीरो रहेगी, कांस्टेंट रहेगी, तो काइनेटिक ENERGY को भी कांस्टेंट रहना पड़ेगा, उसमें कोई चेंज नहीं आएगा। और जैसे जैसे ये ऊपर जाएगा तो पोटेंशियल बढ़ रही है तो काइनेटिक भी जीरो होती जाएगी। और जितने हाइट से इसको रिलीज करोगे उतने ही हाइट को ये जाके अचीव करेगा, चाहे कैसा भी शेप हो, है ना। बस ENERGY का लॉस नहीं होना चाहिए, मतलब कंजर्वेटिव फोर्सेस यहां पर लगने चाहिए। यही सेम कहानी आप कह सकते हो पेंडुलम वाले केस में भी। ऐसी ही सेम कहानी आप कहां कह सकते हैं, पेंडुलम वाले केस में भी कह सकते हैं। पेंडुलम वाले केस से मतलब, मतलब हर केस में, ऐसा नहीं पेंडुलम वाले केस में, जैसे मान लो मैंने कहा कि ये अपना पेंडुलम था, इसको मैंने यहां से रिलीज किया, मान लो 60 डिग्री से इसको रिलीज किया, जस्ट एक और एग्जांपल, इसको 60 डिग्री से मैंने रिलीज किया, क्या होगा, ये ऐसा नीचे जाएगा, नीचे जाएगा, नीचे जाएगा, नीचे, फिर यहां पे, यहां पर जाएगा और जैसे ही इधर पहुंचेगा कहां तक जाएगा वो, एग्जैक्ट सेम लेवल तक जाएगा। कहां जाके रुकेगा, उसी लेवल पे जाके रुकेगा जितने लेवल से इसको रिलीज किया गया था। वजह है कि वहीं पे जाके काइनेटिक जीरो होगी, जहां पे पोटेंशियल उसकी सेम रहेगी। इस पॉइंट पे जो पोटेंशियल थी उसी पॉइंट, इस पॉइंट पे भी वही पोटेंशियल, तो काइनेटिक भी सेम। तो यहां रुका हुआ था तो यहां भी रुकेगा वो, तो सेम लेवल पे जाके रुकेगा 60। और ये दोनों ही मोशन कभी रुकेंगे नहीं, मतलब यहां से यहां आया, रुका, फिर नीचे आएगा, फिर वहां जाके रुकेगा, फिर नीचे आएगा, मतलब ये ऐसे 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 चलता ही रहेगा। इधर भी ये पेंडुलम ऐसे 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 चलता ही रहेगा। रियल लाइफ में क्या होता है कि वहां पर ENERGY का लॉस होता रहता है, इसलिए धीरे धीरे करके वो रुक जाता है। और तो और अगर आप बात करोगे किसकी, इवन स्प्रिंग के केस की, तो स्प्रिंग के केस में भी वही सेम कहानी है कि आप जब यहां बात करते हो कि जैसे ये आपने कहा कि भाई यहां से इसको रिलीज किया है, तो अभी भी इसकी ENERGY जो है वो कंजर्व रहेगी। चलो इस सवाल को हम कर ही लेते हैं कि मान लो आपसे यहां पूछता है, ये सवाल हमने work ENERGY थ्योरम से भी किया, यहां से आपसे क्या पूछ रहा है कि ये अभी एल नॉट पे था, एल नॉट पे था, रेस्ट से इसे रिलीज किया, रेस्ट से इसे रिलीज किया, रिलीज किया इसको, तो आपको बताना है मैक्सिमम एक्सपेंशन कितना आएगा, what is the maximum expansion. आपको समझना चाहिए कि जब आपने इसको रिलीज किया तो ये नीचे आएगा, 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 आएगा और कहीं आके वो रुकेगा, जहां आके वो रुकेगा वही उसका मैक्सिमम एक्सपेंशन है, है कि नहीं? तो जहां वो उसका मैक्सिमम एक्सपेंशन आ रहा होगा वहां क्या हुआ होगा कि जो टोटल ENERGY यहां होगी वही टोटल ENERGY यहां होगी। अब टोटल ENERGY कौन कौन सी आएगी, स्प्रिंग है तो स्प्रिंग की भी लिखी जाएगी और ग्रेविटी है तो ग्रेविटी की भी लिखी जाएगी।
ग्रेविटी के लिए आप जो रेफरेंस लेना चाहते हैं लो, इससे कोई फर्क नहीं पड़ता, क्योंकि यहाँ जब आप लिख रहे हो टोटल एनर्जी इनिशियल और फाइनल, तो एक तरीके से आप इधर यू इनिशियल लिखोगे, इधर यू फाइनल लिखोगे, तो इक्वेशन में वो दोनों सब्ट्रैक्ट जरूर होंगे और Potential Energy का डिफरेंस रेफरेंस पॉइंट पे डिपेंड नहीं करता है। तो इसी वजह से हम यहाँ पर क्या बोलेंगे कि अगर ये अपना इनिशियल पॉइंट है और ये अपना फाइनल पॉइंट है, तो हम यहाँ पर कहेंगे कि टोटल एनर्जी जो रहेगी कहाँ की, इनिशियल पॉइंट की, और टोटल एनर्जी जो रहेगी फाइनल पॉइंट की, इन दोनों ही जगह पर आप टोटल एनर्जी जब लिखने लगेंगे तो आप किसकी किसकी Potential Energy लिखेंगे, ऑब्वियसली स्प्रिंग की, आप लिखेंगे ग्रेविटी की, आप लिखेंगे काइनेटिक एनर्जी, और ऐसे ही फिर आप बात करेंगे स्प्रिंग की फाइनल, ग्रेविटी की फाइनल और काइनेटिक एनर्जी जो फाइनल है। तो स्प्रिंग की जो Potential Energy है, तो स्प्रिंग की Potential Energy आप कितनी लिखोगे, स्प्रिंग की Potential Energy आप लिखोगे जीरो। ग्रेविटी की क्या लिखोगे, तो मान लो मैंने यही रेफरेंस ले लिया, कोई फर्क नहीं पड़ता उससे, तो ग्रेविटी का रेफरेंस मैंने यही ले लिया, कितनी आ गई जीरो। काइनेटिक कितनी आ जाएगी जीरो, रेस्ट से रिलीज किया। नीचे आने पर स्प्रिंग की Potential Energy आ जाएगी हाफ के एक्स मैक्स का स्क्वायर। ग्रेविटी की Potential Energy आ जाएगी माइनस करके, तो माइनस का M G H max. Minus क्यों किया भाई साहब, क्योंकि रेफरेंस से नीचे आप जा रहे हो। और ऐसे ही जब फाइनल काइनेटिक एनर्जी की बात करोगे तो ये जीरो आ जाएगा, क्योंकि वहाँ जाके वो रुका है। तो आप जब यहाँ देखोगे तो आपको साफ साफ यहाँ से पता लग जाएगा कि एक्स मैक्स की जो वैल्यू आ रही है वो आ रही है टू एम जी बाय के, जो कि आपने work एनर्जी थ्योरम से भी निकाला था। ये बहुत ही बेसिक लेवल की चीज है, बहुत ही ज्यादा बेसिक लेवल, स्कूल लेवल का सवाल था ये, इसमें कहीं भी कुछ भी नहीं था, ठीक है। तो अब देखो थोड़ा सा हम अलग सा सवाल देखते हैं और इसको यहाँ पर देखते हैं कि ये कैसे किया जाएगा। यहाँ आपको बोल रहा है कि all spring strings pulley shown in figure are light, light मतलब हल्के हैं। Initially when both the springs were in their natural state, है ना, मतलब नेचुरल लेंथ में, the system was released from rest. जब वो नेचुरल लेंथ पे थी तब उनको रिलीज किया गया था। तो आपसे पूछा है the maximum displacement of the block is, तो ब्लॉक में मैक्सिमम डिस्प्लेसमेंट कितना आएगा। अब ये समझने वाली बात है कि जब ये ब्लॉक नीचे डिस्प्लेस होगा तो ये स्प्रिंग भी एक्सपैंड होगी, ये स्प्रिंग भी एक्सपैंड होगी। तो यहाँ रिलेशन निकालना बड़ा इंपॉर्टेंट है। तो सबसे पहले तो हम निकालेंगे रिलेशन, फिर बा, बाकी बात आती है एनर्जी कंजर्वेशन वंजर्वेशन की, तो बाद में बात आती है। लेकिन हाँ, अभी भी ये बात आपको ध्यान रखने की, वो जब मैक्सिमम एक्सपेंशन पे रुकेगा मतलब जाएगा तो वहाँ पे वेलोसिटी जीरो होगी, क्योंकि वो और नीचे नहीं जा रहा है। तो जितना नीचे जाएगा उतना ही एक्सपैंड होगी। तो मैक्सिमम जब एक्सपेंशन है मतलब ये ब्लॉक और नीचे नहीं जा रहा होगा, मतलब इसकी वेलोसिटी जीरो हो गई होगी। तो अब इस सवाल को देखो कैसे करेंगे, है ना, पॉज करके आप देख सकते हैं, आपको डिस्प्लेसमेंट मेथड पता ही है जो एनएलएम में मैंने सिखाया था। जिनको नहीं पता है वो बिना पॉज किए इसको सुने क्या क्या कह रहा हूं मैं।
मैं इसको अभी सॉल्व करने के हिसाब से K1 और K2 के टर्म्स में लिख देता हूं, बाकी आपको पता है K1 कितना है K2 कितना है, दोनों सेम है ना। अभी मैं इसको K1 K2 ले लेता हूं जिससे कि आपको जनरल आइडिया लग जाए कि किस तरीके से आप अप्रोच करेंगे। ये आपका है K2 और ये था आपका ब्लॉक। अब आप ये समझें कि मान लो ये वाली स्प्रिंग में जो एक्सपेंशन आया वो आया कितना, x1। मतलब मान लीजिए ये पुली जो है वो इधर आ जाती है, इस वाले स्प्रिंग में एक्सपेंशन आता है x1, तो ये पुली जो है इधर आ जाती है, तो पुली कितना चलेगी, पुली भी x1 ही नीचे आएगी। ये अगर एक्सपैंड होगी तो पुली भी x1 नीचे आएगी इसके एक्सपैंड होने से। तो मान लो अभी इस स्प्रिंग को मैंने एक्सपैंड नहीं होने दिया, बस इस स्प्रिंग को एक्सपैंड किया। एक एक करके समझते हैं, सुपर पोजिशन कर देंगे, उससे अपने को ओवरऑल चीज समझ में आ जाएगी। तो मैंने कहा ये भी एक्सपैंड हो रहा है, ये भी एक्सपैंड हो रहा है, तो इसके एक्सपैंड होने से रस्सी ढीली होती है कितनी, x1 इधर और x1 इधर। इसके x1 expand होने से रस्सी 2x1 ढीली होती है, और इसके x2 expand होने से रस्सी x2 और एक्स्ट्रा ढीली होती है। तो कितना रस्सी स्लैक हुई, कितना रस्सी लूज हुई। अगर मैं इस ब्लॉक को यहां पकड़े रहता हूं और खुद से इसको स्प्रिंग को एक्सपैंड करता हूं x2, इसको x1, तो इसके x1 expansion से रस्सी लूज होगी 2x1 और इसके x2 expansion से रस्सी लूज होगी x2। तो ये ब्लॉक जो है वो कितना नीचे आएगा, ये ब्लॉक नीचे आएगा 2x1 plus x2। एकदम आसानी से आप इस कहानी को समझ समझ सकते हो। अब बात यह आती है कि x1 x2 में रिलेशन कैसे निकलेगा। X1 x2 में रिलेशन निकालने में कोई तकलीफ नहीं है, उसको देखो मैं और समझा देता हूं भाई। मैं कहना बस ये चाह रहा हूं, आपकी ये वाली स्प्रिंग जो है वो एक्सपैंड हो गई, पुली जो है यहां आ गई, आपकी ये वाली स्प्रिंग भी जो है वो थोड़ी सी एक्सपैंड हो गई, और ये ब्लॉक जो है वो ऐसा नीचे आ गया। ठीक है, अब बात क्या है, बात यह है कि यहां जो फोर्स लगेगा वो आएगा आपका K1 x1 के इक्वल, यहां जो फोर्स लगेगा वो आएगा आपका K2 x2 के इक्वल, और ये एक ही रस्सी है, ये वाली स्प्रिंग इस रस्सी से कनेक्टेड है, तो यहां पर भी कितना आ जाएगा K2 x2। और क्योंकि ये मासलेस है, ध्यान से सुनना सारी कहानी, ये मासलेस रस्सी थी इसलिए यहां जो फोर्स वही फोर्स वही फोर्स ही है, और फिर पुली भी मासलेस है इसलिए इस पे भी फोर्स बैलेंस्ड होंगे, मतलब K1 x1 जो है वो 2 K2 x2 के इक्वल आएगा। क्लियर है? मतलब कहानी एकदम इजी सी है, कुछ नहीं है इसमें। अब हम ये बोल रहे हैं कि भाई हमारे वाले केस में क्योंकि K1 K2 same है, कट जाएगा।
और आपको यहां से x1 is equals to two x two दिख रहा है। मतलब कहने का ये हो गया कि अगर मैं x1 को x बोलता हूं तो x2 मेरा 2x आएगा, और इसको अगर मैं x डैश बोल देता हूं या, अ, x डैश कह देता हूं मान लो, या x नॉट कह देता हूं, ये जो x नॉट आएगा वो कितना आ जाएगा, वो आ जाएगा मेरे पास x1 की जगह डालूंगा मैं x, तो 2x, x1 की जगह क्या डालूंगा 2x, और x2 की जगह क्या डालूंगा 2x, तो two into two, sorry x one की जगह मैं डालूंगा x, तो 2x प्लस 2x ये आ जाएगा 4x। आपको ये समझना होगा कि इस एक्सप-, इस, इस स्प्रिंग में एक्सपेंशन जो आएगा वो आएगा 2x, इधर आएगा x और ये नीचे जाएगा 4x। ये है कहानी यहां पर, ये है कहानी यहां की, ठीक है। तो हम जब लिखने बैठेंगे यहां पर इक्वेशन एनर्जी कंजर्वेशन की, तो आपको ये समझना होगा। ध्यान से सुन लेना पूरी पूरी बात। चलो अभी भी मैं रिजल्ट के वन एक्स वन के टर्म्स में लिख देता हूं। वैसे मैंने रिजल्ट का रिलेशन विलेशन तुम्हें बता दिया है, लेकिन मान लो अगर K one X one K two X two general form में ही मैं रिजल्ट लिख देता हूं। जैसा कि आपको समझ में ही आ रहा है कि एक्स नॉट जो है वो कितना आ रहा था, वो आ रहा था two x one plus x two. अब बात को समझना क्या हुआ, क्या है हुआ ये है कि हमने कहा initial total energy, initial total energy में स्प्रिंग वन की Potential Energy, स्प्रिंग टू की Potential Energy, ग्रेविटी की Potential Energy और आपके पास काइनेटिक एनर्जी जो होगी, सब कुछ इनिशियल वाली। ऐसे ही फाइनली भी काइनेटिक एनर्जी, और फिर आपके पास स्प्रिंग की जो है, स्प्रिंग वन की फाइनल एनर्जी, स्प्रिंग टू की final energy, potential energy obviously, और आपकी जो है ये ग्रेविटी की जो है फाइनल एनर्जी। तो आपको पता है कि इनिशियली तो कोई भी मूव कर ही नहीं रहा था, रेस्ट से छोड़ा था और सब नेचुरल लेंथ पे भी थे, तो काइनेटिक एनर्जी भी जीरो, दोनों की दोनों स्प्रिंग की Potential Energy जीरो। और मैंने ये मान लिया कि ये जो रेफरेंस था ग्रेविटी का रेफरेंस था, ग्रेविटी का रेफरेंस था, तो इसको जीरो मान लिया, तो ये भी जीरो, तो सब कुछ जीरो था। फिर क्या हुआ, मैक्सिमम एक्सपेंशन पे तो ब्लॉक जाके रुक जाएगा, तो काइनेटिक एनर्जी जीरो। स्प्रिंग जो है वो एक्सपैंड होगी एक्स वन से, तो इसकी Potential Energy हमने निकाली है, स्प्रिंग की कितनी आती है, हाफ के एक्स स्क्वायर, तो half K one X one square. आगे आप जानते हो कि वो के है और एक्स वन की वैल्यू एक्स है। फिर इस वाले स्प्रिंग की Potential Energy वो खिंच, वो भी खिंच गई, ये भी खिंच गया, तो ये खिंच गया तो इसकी Potential Energy आ जाएगी हाफ के टू एक्स टू का स्क्वायर। और इस ब्लॉक की, इस ग्रेविटी की, इस ब्लॉक की जो Gravitational Potential आ जाएगी वो रेफरेंस से नीचे आ गया, कितना नीचे आ गया, एक्स नॉट, तो माइनस का एम जी एक्स नॉट। अब तुम्हें पता है एक्स नॉट की value in terms of x1 and x2। सवाल में जो आपसे पूछा था वो पूछा था maximum displacement of the block. तो maximum displacement of the block 4x की वैल्यू एक तरीके से आपको निकालनी होगी, ब्लॉक 4x displace होगा। अगर मैंने x को, x1 को x माना है, आपको दिख ही रहा था x2 अपना, अरे मैंने कहीं गड़बड़ तो नहीं कर दी है, ओहो ओहो ओहो, हाँ इधर बहुत बड़ी गड़बड़ कर दी है, चलो गड़बड़ नहीं करी है ना अभी, ये गड़बड़ कर दी है बस, ये जो स्टार्टिंग मैंने समझाया था। X1 आपका 2x है, सॉरी है ना, ये 4x नहीं है भाई, तो लगाई मैंने कुछ गड़बड़ कर दी लिखते हुए। देखो x1 2x के इक्वल है, तो अगर x2 जो है आपका x आएगा, एक बार मैं चेक कर लेता हूँ k1 x1 और k2 x2, हाँ x1 is equal to 2x, तो x, x2 की वैल्यू अगर x है तो x1 आपका कितना आएगा, वो आएगा आपका 2x। तो x1 आपका आएगा 2x, x2 आपका आएगा x, तो ये 4x plus x, ये 5x आएगा। सॉरी थोड़ी सी गड़बड़ हो गई, कोई बात नहीं, करेक्ट हो गई है वो। तो यहां पर मैं क्या कह रहा हूं, x1 जो है x2 को मैंने माना है x, तो x1 है अपना 2x, तो ये आ जाएगा हाफ के टू एक्स का स्क्वायर प्लस हाफ के एक्स का स्क्वायर और एम जी, ये जो x not है वो अपने पास आ रहा है 5x। तो यहां से आप x common निकाल के एक को तो हट-, उठा, हटा देंगे क्योंकि x zero तो है नहीं, x यहां से आपको मिलेगा, x यहां से जब आपको मिलेगा, देख ही लेते हैं भाई, फाइव एम जी एक्स, और ये कितना आ जाएगा अपने पास फोर एक्स स्क्वायर, ओ भाई साहब ये भी फाइव ही आ गया, फाइव के एक्स बाय टू, ठीक है ना, फाइव ही आ जा रहा है अपने पास। एक बार देख लें, टू टू फोर और ये इतना, एक्स टू तो एक्स था अपने पास, अ, तो ये टू एक्स और एक्स वन की वैल्यू अपने पास आ जाएगी, एक्स है, वन की जगह आ गया टू एक्स और ये फाइव, ठीक है। तो यहां से अपने पास जो x की वैल्यू आ रही है भाई, फाइव से फाइव कट गया, एक x से एक x cut गया, तो x की जो वैल्यू आ जा रही है वो आ जा रही है टू एम जी बाय के। तो ब्लॉक का जो डिस्प्लेसमेंट है वो है कितना, ब्लॉक डिस्प्लेस हुआ है फाइव एक्स, तो maximum displacement of block is five x, जो कि आपका कितना आएगा टेन एम जी बाई के। इस तरीके से आप यहां पर चीजों को सॉल्व कर सकते हैं। एक बार मैं टाइम, इस तरीके से आप यहां पर चीजों को सॉल्व कर सकते हैं, ठीक है। एक और सवाल यहां देखते हैं हम।
इस सवाल में आपको क्या कहा गया है? इस सवाल में आपको कहा गया है कि एक पुली है इधर आपके पास, ठीक है, और ये पुली है और इधर एक रस्सी इस पुली पे ऐसा इधर हैंग हो रखी है और उसका उतना ही पार्ट जो है इधर भी हैंग हुआ हो रखा है। पुली के शेप को जो है नेग्लेक्ट करके चलना है, छोटा सा शेप है वो साफ दिखे इसलिए मैंने थोड़ा ऐसा बना दिया। पुली के शेप को नेग्लेक्ट करके चलना है। तो यहां पर ये जो टोटल आपकी जो लेंथ या मास है पूरे स्ट्रिंग का वो है एम, ये पूरा एम मास है और ये एल है, मतलब पूरे स्ट्रिंग की बात हो रही है। होल रोप की लेंथ जो है एल है, मास है एम। अब होता क्या है, अभी तो हाल फिलहाल आधी इधर लटकी हुई है एल बाई टू और एल बाई टू इधर लटकी हुई है। वो समझना, ये वाले शेप को नेग्लेक्ट कर रहा हूं मैं, मतलब लेंथ ये बहुत छोटा सा ऐसा पॉइंट मान लो, ऐसा पिन पे लटकी लटकी हुई है रोप। तो हम ये कह रहे हैं इसको मैंने थोड़ा सा खींच दिया, फ्रिक्शनलेस है पुली, इसको थोड़ा सा खींच दिया, खींच दिया तो क्या हो जाएगा, हल्का सा इधर खींच दिया तो इधर थोड़ा सा भारी हो जाएगा, थोड़ा सा भारी होते ही वो रस्सी इस तरफ गिरने लगेगी, और गिरने लगेगी तो क्या होगा, फाइनली ये सिचुएशन आपको दिखेगी कि रस्सी जो है वो इससे एकदम कांटेक्ट छोड़ रही है ना, बिल्कुल जब रस्सी गिरने वाली होगी सारी की सारी रस्सी इधर आ गई। तो आपसे वही पूछ रहा है find the velocity of the rope when it just leaves the pulley. Velocity of rope बताइए कि जब वो पुली को जस्ट लीव कर रही होगी इस, इस स्थिति में क्या होगा। तो ये अपने पास इनिशियल पॉइंट हो गया, ये अपने पास फाइनल पॉइंट हो गया। यहां पे एक तरीके से मामला पूरा रेस्ट पे है क्योंकि आपने स्लाइड पुश दिया है, लेकिन यहां पे ये पूरी रस्सी कुछ we velocity से चल रही होगी। Energy Conservation लगाना। अब तुम बोलोगे सर आपने खींचा था, अरे मैंने खींचा नहीं था, मैंने तो हल्का सा धक्का देके छोड़ दिया था। तो मैंने थोड़ा सा इधर लेंथ हल्की सी बढ़ा दी थी जिससे कि वो नीचे इस तरफ गिरने लगे। और क्या हुआ, अब हम लिखेंगे कि भाई टोटल Energy Conservation जो आएगा, तो इनिशियली जो टोटल एनर्जी है तो मैं सीधे ऐसे लिख देता हूं कि K initial plus U initial equals to K final plus U final, ठीक है। तो आप कुछ यहां पर यह ध्यान रखें कि के इनिशियल तो आपका जीरो है, you initial जब आप लिखेंगे, आप एक हिस्सा आपको ये दिख रहा है और एक हिस्सा आपको ये दिख रहा है, ठीक है ना। फाइनली जब आप देखोगे तो आपको ऐसा लगेगा कि देखो इस वाले हिस्से में पहले भी रोप जितनी थी उतनी ही रोप अभी भी है, हालांकि ये वाला हिस्सा यहां आ गया है और ये वाला हिस्सा यहां आ गया है, लेकिन ऐसा लग रहा है कि जो रोप यहां थी वो वैसी की वैसी रोप यहां पर भी है। तो आप डायरेक्ट ऐसा बोल सकते हो कि ऐसा लग रहा है कि ये वाला हिस्सा उठ के यहां नीचे लटक गया हो, है कि नहीं।
बात समझ में आ रही होगी मेरे हिसाब से। तो अगर मैं इस वाले Potential Energy को लिखूं ही नहीं दोनों तरफ, क्योंकि इनिशियली भी इस वाले पोर्शन की Potential Energy, या फिर ऐसा बोला जाए, ऐसा मत देखो तुम, ऐसा देख लो, ये वाला पोर्शन अभी यहां आ गया है, तो जिस लेवल पे ये था अभी फाइनली भी ये उसी लेवल पे है। एक तरीके से ये वाला पोर्शन और ये वाला पोर्शन, इस पोर्शन की आधे पोर्शन की Potential Energy में तो बदलाव ही नहीं हुआ है। इनिशियल जो Potential Energy थी वही इसकी अभी भी Potential Energy है। इनिशियल जो Potential Energy थी अभी भी इसकी वही Potential Energy, उसी लेवल पे ये है। लेवल ही चेंज नहीं हुआ तो कोई Potential Energy में चेंज नहीं, तो बस मैं इसकी Potential Energy का चेंज लिख दूंगा। ये कितना है अभी इसकी Potential Energy, तो इसको मैंने ले लिया reference, L by two total length है, तो इसका जो पॉइंट आ जाएगा स्ट्रेट है इसलिए एल बाई फोर नीचे आ जाएगा। तो मैं बस इसकी Potential Energy, भाई जहां चेंज हुआ है वही लिखूं, जहां चेंज ही नहीं हुआ वो क्यों लिखूं मैं, इधर जो लिखूंगा वही उधर लिखूंगा तो कट जाएगा, तो बेटर है जहां चेंज हुआ है वो लिखूं। तो इसकी Potential Energy कितनी लिखूंगा मैं, इसका मास जो आ जाएगा एम बाई टू जी और एल बाई फोर, लेकिन किस साइन के साथ, एक नेगेटिव साइन के साथ। क्यों? क्योंकि रेफरेंस मैंने ये ले लिया। सर रेफरेंस अगर मैं यही ले लेता तो ले लो है भाई, जीरो हो जाता फिर। सर ये ले लेता तो पॉजिटिव का एल बाई फोर हो जाता, आपकी मर्जी, आंसर सेम आएगा। काइनेटिक एनर्जी जब फाइनल लिखोगे तो पूरी रॉड वी वेलोसिटी से चल रही, सॉरी पूरी रोप जो है वी वेलोसिटी से चल रही है, उसका मास है एम और उसकी वेलोसिटी है v, तो हाफ एम वी स्क्वायर। रोप का हर पार्टिकल वी वेलोसिटी से चल रहा है, string constraint, half M V square, रस्सी में मास है इस बार तो हाफ एम वी स्क्वायर। और फाइनल Potential Energy, तो इस वाले हिस्से की Potential Energy में चेंज आया तो कितना नीचे आ गया भाई ये, ये कुछ यहां आ गया, इस आधे हिस्से का सेंटर जो आ रहा है तो वो L by four, L by two plus L by four, three L by four जो है आपके पास ये आ जा रहा है, तो माइनस का M by two G three L by four. बस अब इसको उधर ले जाओ, आंसर आपका यहां से आ जाएगा। जो कट रहा है वो हमने काटा, इसको मैं उधर ले गया तो three G L by four plus का और माइनस का एल बाई फोर, तो ये आ जाएगा two G L by four जो कि जी एल बाई टू आ जाएगा, और ये वी स्क्वायर आ रहा है तो यहां से वी की वैल्यू अपने पास आएगी root of L G by two. तो बड़े आसानी से हमने यहां पर क्या निकाल दी है, ये वेलोसिटी निकाल दी है। तो इस तरीके से हम यहां क्या कर सकते हैं, एनर्जी को कंजर्व कर सकते हैं। ठीक है, यहां मैं एक सवाल आपको दे रहा हूं, ये होमवर्क के लिए बहुत ही आसान सवाल है, इसमें ऐसा कुछ नहीं कि आपकी कुछ कंसेप्चुअल अप्रोच को बढ़ाएगा, जस्ट ये प्रैक्टिस के लिए है ना। यहां आपको बोल रहा है कि भाई दो, अच्छा फिगर मैं बना दूं पहले, दो स्प्रिंग्स हैं कुछ ऐसे, बहुत ही फर्जी सवाल है, बहुत ही रद्दी सवाल है, कुछ खास नहीं है इसमें।
जैसे सवाल हमने करे हैं तो वैसा ही ये सवाल है। तुम बोलो कहाँ करें, अरे यार अब वही बात है ना, दो स्प्रिंग ऐसे जोड़ दी उसमें कोई बड़ी बात थोड़ी ना हो जाएगी, ये कोई अलग सवाल थोड़ी ना है, जो किया है तुमने वही है। क्या तुमने अभी ब्लॉक को हैंग करवा के एक स्प्रिंग और ब्लॉक नहीं था, बस यहाँ दो स्प्रिंग और ब्लॉक है, उसमें क्या दिक्कत है। तो अभी ये नेचुरल लेंथ पे, अब ये बोल रहा है block is displaced towards right distance x, तो यहां से इसको क्या किया हमने, एक्स यहां से डिस्प्लेस करके और रिलीज कर दिया। तो जब आपने डिस्प्लेस किया इसमें भी कुछ Potential Energy स्टोर्ड है और इस बार ये कंप्रेस है, ये एक्सपैंडेड है, दोनों में Potential Energy स्टोर्ड है और आपने छोड़ा, तो आपसे पूछ रहा है find the speed of the block as it passes through the mean position. Mean position मतलब ये वाली पोजीशन जो अपनी जहां पे दोनों स्प्रिंग्स नेचुरल लेंथ पे थी। मीन पोजीशन पे जब वो पहुंचेगा, मीन पोजीशन पे जब वो पहुंचेगा तो उसकी वेलोसिटी कितनी होगी। Energy Conservation आपको लगाना है, ट्राई करना है इसको, ठीक है, एकदम रद्दी सवाल है, ठीक। और ये एक अगला सवाल, या चलो मैं कर ही देता हूँ यार, तुम अगला कर लेना, है ना, ये मैं कर देता हूँ। तुम बोलोगे सर पता नहीं क्या दो स्प्रिंग है कैसे क्या, मैंने कहा तुमने इसको इधर कंप्रेस किया, तुमने कहा हाँ सर किया, मैंने कहा ये इनिशियल पॉइंट हो गया, तुम बोलोगे हाँ, मैंने कहा ये कैसा हो गया फाइनल पॉइंट, तुम बोलोगे हाँ। जब वो वापस इधर आएगा तो हम बोलेंगे कि kinetic energy initial plus potential energy initial is equals to kinetic energy final plus potential energy final. Sir आपको पता कैसे लगा कि एनर्जी कंजर्व है, क्योंकि यहाँ पे सारी सरफेस स्मूथ है, कहीं कोई फ्रिक्शन फ्रिक्शन नहीं है, इसलिए कोई दिक्कत नहीं। अब बात यह है कि इनिशियल जब मैं काइनेटिक एनर्जी देखूंगा तो उसको रेस्ट से रिलीज किया है तो वो है जीरो, और Potential Energy देखूंगा तो दोनों ही स्प्रिंग्स में एक्सपेंशन हो गया कंप्रेशन एक्स स्क्वायर है तो Potential Energy पॉजिटिव ही आएगी इसमें, तो ये आ जाएगा हाफ के टू एक्स स्क्वायर। और जब वो अपने मीन पोजीशन पे पहुंचेगा तब काइनेटिक एनर्जी हमने कह दी कितनी, हाफ एम वी स्क्वायर, और पोटेंशियल कितनी आ जाएगी जीरो। क्यों? क्योंकि मीन पोजीशन पे जब वो पहुंचता है तो दोनों ही स्प्रिंग्स अपने नेचुरल लेंथ पे होती है। तो हमको यहां से ये समझ में आना चाहिए, बस पहली बात तो यही आपके पास रिजल्ट आ जाएगा इधर से, v square is equals to what, it is k one plus k two x square by m, v निकल जाएगा। लेकिन आपको ये समझ में आना चाहिए कि जब पोटेंशियल सबसे मिनिमम होगी तो काइनेटिक सबसे ज्यादा होगी, कब, Energy Conservation में, क्योंकि दोनों का एडिशन जो है कांस्टेंट रहता है। तो बस ये सवाल हो गया, इसको रूट लगा के कर लेना अभी, ठीक है। हाँ, तो ये अभी थोड़ा सा डिफरेंट सवाल है। यहां आपका ये म्यू जो है ना, म्यू, ठीक है, वो जीरो नहीं है इस बार। और क्या बोला है, एक spring constant K is fixed at one end, ठीक है, other end is attached to the mass, the coefficient of friction of the block is mu, the block release with the spring length, maximum speed of the block during the motion. अब आपको बताना है मैक्सिमम स्पीड ब्लॉक की कितनी होगी ड्यूरिंग द मोशन। ऑब्वियसली इसको नेचुरल लेंथ से छोड़ा है, अब इसमें मैं एक खास बात बता दूं, यहां पर आपका काइनेटिक फ्रिक्शन आ रहा है, फ्रिक्शन एक नॉन कंजर्वेटिव फोर्स है, तो आप Mechanical Energy Conservation यहां नहीं लगा सकते। मतलब आप ऐसा नहीं बोल सकते कि यहां की काइनेटिक प्लस पोटेंशियल किसी और पॉइंट की काइनेटिक प्लस पोटेंशियल के इक्वल होगी, नहीं होगी, एनर्जी यहां कम होती जाएगी, ठीक है। और यहां पे अब मैंने आपसे मैक्सिमम स्पीड पूछी है, ये आपके लिए होमवर्क है। यहां आप work energy थ्योरम लगाना चाहते हैं तो work energy थ्योरम लगाएं। Energy Conservation भी एक तरीके से लगाया जा सकता है। सर क्यों एनर्जी लॉस हो रहा है तो Energy Conservation कैसे लगाया जा सकता है? मैंने कहा क्यों नहीं लगाया जा सकता। मान लो आपको किसी ने कहा कि टोटल एनर्जी आपकी इनिशियल थी 100 और फाइनल आपकी टोटल एनर्जी, टोटल मतलब mechanical energy, obviously mechanical energy आपकी इनिशियल थी 100 और फाइनल आपकी जो Mechanical Energy थी वो आपकी थी मान लो 80। अब कोई अगर इसको ऐसे लिख देता है initial kinetic plus potential is equals to final kinetic plus potential, तो वो तो गलत होगा, क्योंकि इसका एडिशन तो 100 है और इसका, इन दोनों का एडिशन 80 है। लेकिन वहीं अगर वो उसको लॉस के साथ लिख देता है प्लस एनर्जी लॉस, जितना लॉस हुआ वो मैंने अलग से इधर लिख दिया, मतलब 100 इज इक्वल्स टू 80 प्लस 20, 20 का लॉस हुआ ना। क्या मैं ऐसा लिख सकता हूं? बिल्कुल लिख सकता हूं। कई बार आप Energy Conservation ऐसा फ्रिक्शन आ जाएगा तब भी लगा दोगे, आप बस क्या लिख दोगे कि आप जो लॉस्ट वाली एनर्जी है, लॉस्ट जो हुई एनर्जी जो लॉस हुई उसकी भी हम बात कर लेंगे यहां कि कितनी एनर्जी का लॉस हुआ। आई बात समझ में? तो जो एनर्जी का लॉस हुआ वो हम बात यहां पर कर लेंगे, वो लिख देंगे। तो आपको देखना है, ये सवाल करना है, ये आपके होमवर्क के लिए है, ठीक है। और एक बार मैं टाइम पे नजर डाल लेता हूं और मुझे लगता है कि क्लास आज यहीं समाप्त करनी चाहिए। तो ये अब हमने आज Energy Conservation वाले सवाल किए है ना, Mechanical Energy Conservation हमने देखा, हमने Potential Energy के बारे में बात की, ठीक है। और अभी इसमें बाकी है एक तो पावर और एक relationship between potential energy and मतलब इक्विलिब्रियम बाकी है, तो शायद एक Lecture और लगेगा, नहीं हो सकता है यार दो Lecture लग जाए, तो ये Chapter तुम्हारा फाइनली खत्म हो जाएगा और फिर हम सर्कुलर स्टार्ट करेंगे, ठीक है। अब बाकी सर्कुलर के बाद अपना सेंटर ऑफ मास स्टार्ट होगा जो काफी इंपॉर्टेंट Chapter है, आरबीडी स्टार्ट होगा जो अगेन एक बहुत इंपॉर्टेंट Chapter है। पर जैसे जैसे कोर्स होता जाएगा हम सवाल करते जाएंगे, आगे बढ़ते जाएंगे, नए नए कंसेप्ट सीखते जाएंगे और उम्मीद है आप इसी तरीके से बने रहेंगे, सपोर्ट करते रहेंगे। तो आज के लिए बस इतना ही। That's it for today session. Bye, take care and have a nice day. Okay guys, so जय हिंद।